हेलो बच्चों, कैसे हो? फर्स्ट क्लास। तो चलिए हम लोग का चैप्टर चल रहा प्रेजेंट टाइम में वर्क एनर्जी पावर। ओके, पहला एपिसोड हो चुका है, आज यह दूसरा एपिसोड work Power Energy. तो क्या होता है, जहाँ तक हो गया था ठीक उसके आगे तो हम लोग पढ़ रहे थे लास्ट लेक्चर में, यानी कि वर्क एनर्जी पावर का एपिसोड नंबर वन में हम लोग पढ़ रहे थे वर्क, देख रहे थे वर्क क्या है, कार्य किसे कहा जाता है, यह कैसे होता है, कब माइनस होता है, कब प्लस होता है, तब जीरो होता है ना। तो हम लोग ये कुछ लेक्चर कुछ चीज़ें देख चुके हैं। जहाँ तक हो गया है ठीक उसके आगे p100 Physics, मैं sdpsir, जहाँ तक हो गया है ठीक उसके आगे। तो चलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से स्टार्ट किया जाता है बेटा। सपोज करिए कि यह एक सरफेस है, यह एक सरफेस है और इस पर एक चेन हैंग कर रही है इस तरह से। हाँ, सब कुछ बिल्कुल ही मैजिकल है, बहुत ही आसान, और मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ Physics का यहाँ पे magic जादू। देखते ही आंसर कैसे मारेंगे आप क्वेश्चन पर। ओके चलिए, तो सपोज करिए कि यह एक, यह एक चेन है, यह एक चेन बेटा, और total mass of the chain दिया हुआ है आपको। टोटल मास है एम, इस चेन का मास है टोटल एम, इसकी टोटल लेंथ, टोटल लेंथ है एल, और यह एक स्मॉल पोर्शन, इसका एक small part hanging from the edge of this table. देखो बेटा, ये टेबल है, इस टेबल के किनारे से कुछ हिस्सा इसका हैंग कर रहा, लटका हुआ है। कितना हिस्सा? L equal to capital L upon N. अब what is the value of N, तो आपको डिफरेंट डिफरेंट numerical में डिफरेंट डिफरेंट दिया रहेगा। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे लेते हैं एल बाई एन, यह आपके एग्जाम में आया हुआ है एल बाई एन, यानी कि एल बाई थ्री आया है आपके एग्जाम में, पूछा जा चुका बेटा। एन, एन का मान थ्री दिया हुआ था। तो क्वेश्चन में कहा गया था कि total length of the mass, total length, total mass is M and total length is L. The part of this chain, part of L by three part of this chain is hanging from the edge of this, this table. And now the question, आपसे पूछा क्या जा रहा है बेटा, आपसे पूछा जा रहा है कि यदि यहाँ पर एक फोर्स लगा करके इसको पुल किया जा रहा है ऊपर, एफ, एफ फोर्स लगा के हम इसको पुल कर रहे हैं, यानी कि चेन का जो पार्ट हैंग कर रहा है ना, यह इसको ऊपर लाना है, तो the work will be how much to pull hanging part, to pull, to pull hanging part on the table, Work, work will be done, how much. अब आपको ऑप्शन दिया रहेगा बेटा M G L, M G small L पहला ऑप्शन, दूसरा M G L upon three, तीसरा option M G L upon nine, चौथा option M G L upon ना बेटा एटीन। कोई इसमें से एक अच्छा जो लगे मार दीजिए। हाँ, किसी एक पे निशान लगा दो बेटा। आपके देखने से इस जो हैंगिंग पोर्शन है इसको आपको ऊपर खींचना है, तो इसको खींचने में वर्क कितना किया जाएगा। तो बार बार एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। हाँ, कैसे कर, करेंगे इस क्वेश्चन को, चलिए करिए। हाँ, try to do this question. हो गया, चलिए वहीं पर वीडियो रोक करके सॉल्व करिए, और मैं बताने जा रहा हूँ आप आंसर मिलाइएगा सॉल्व करके। ओके, कभी भी जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन दिखाई पड़े बेटा तो आंसर बस देखते ही बिना कोई कैलकुलेशन किए मौखिक आंसर मार दीजिए वैसे ही। कैसे, देखो बेटा आंसर इसका क्या हुआ, W equal to M G L upon two N square कर दीजिएगा। This is the super trick, this is the very very fantastic technique, this is a super trick. Yes, देखते ही आंसर मार दीजिए। आप क्या देखिएगा बेटा, यदि ये पहले से याद होता, यह सुपर ट्रिक यदि पहले से याद होता बेटा, तो इसका आंसर आप कैसे मारते हैं, देखिए कैसे। W equal to M G L upon, देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, टू एन स्क्वायर। अभी मैं पूरा डिटेल सॉल्व करके दिखाऊंगा बेटा, लेकिन एग्जाम क्वालिफाई करना है आपको ना, आपको एग्जाम क्वालिफाई करना अपना आई I T या नीट, जो भी एग्जाम आपका है बेटा, CDs है या, अ, NDA है या tgt है, pgt है ना बेटा, जो भी एग्जाम है, तो एग्जाम क्वालिफाई करना है। देखते ही आंसर कैसे, तो यहाँ देखिए, तो यहाँ टेक्निक, तो हमको तो पहले देखते ही आंसर मारना बेटा, ठीक है, लेकिन डिटेल भी उसका पता होना चाहिए। चलिए फिलहाल देखिए, तो W बराबर एम जी एल हो गया बेटा, M total mass, G total length पहले रख देंगे, और टू फार्मूले में है बेटा टू, और एन, जहाँ पर एन है वहाँ पर देखिए क्या आपके क्वेश्चन में क्या दिया है, थ्री दिया है, दिया ना बेटा, तो वहाँ पर थ्री दिया है, यानी कि एन का स्क्वायर फार्मूले में कह रहा है एन का स्क्वायर बेटा, देखो यहाँ पे two N square, N square into three का square. What is the answer? W equal to M G L upon two into nine means W equal to M G L ना, एम जी एल अपान क्या, eighteen joule. So much fantastic answer. Okay, तो this is the super trick, very fast process. अब सवाल यह है कि ये आया कहाँ से, ये आया कहाँ से? यदि ये ना पता होता तो कैसे सॉल्व करते हैं। चलिए आ जाइए, देख, देख, आ, बताते हैं आपको बेटा। चलो तो अब एक जो अपने मन से लगा लीजिए दूसरा क्वेश्चन, तब मैं कर, चलूँ इसके प्रूफ पर। आइए नेक्स्ट, हाँ अगला क्वेश्चन अपने मन से एक क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, तब फिर चलो। हाँ ये हो गया, याद है ना सब। चलिए आ जाओ बेटा, अगला एक क्वेश्चन देता हूँ। अब लिख दीजिए कि जो हैंगिंग पार्ट है वह एल बाई टू है। आंसर मारिए जल्दी फटाफट। Hanging part L by two आधा हैंग कर रहा है, उसको ऊपर खींचना है, क्या आंसर आएगा जल्दी मारिए बेटा। Hanging part L by two, क्या बोला हूँ, एल बाई टू। हाँ आइए देखा जाए, ये जो एल है, मैं बोला हूँ कि एल बाई टू हैंग कर रहा है बेटा, और अब इसको खींचने में कितना वर्क होगा, जल्दी आंसर मार दीजिए फटाफट। हाँ फर्स्ट क्लास आंसर जल्दी से तुरंत अपना यूज करिए, टेक्निक अभी बताया हूँ। डब्लू इक्वल टू क्या, M G L upon two N square, बस यही याद रहना है, ये याद रखना बेटा। एल बराबर एल बाई टू है बेटा, यह जहाँ पे होता है वही एन होता है, तो M G L upon two into two का स्क्वायर, यही ना। देखो डब्लू बराबर कितना हो गया, M G L upon two का square four two eight. Fantastic answer. आ जाओ, चलिए एक और बोलिए आंसर। यदि हैंगिंग पार्ट पूरे का एल अपान फोर होता तो क्या होता, जल्दी बोलिए आंसर।
हाँ यदि यह, यह पार्ट पूरे का एल बाई फोर होता हैंग कर रहा होता तो उसको खींचने में, ऊपर ले जाने में, या इतना हैंगिंग पार्ट को हिस्सा ऊपर ले जाने में बेटा कितना वर्क करना पड़ता? बस इसमें क्या दिक्कत है भाई, जैसे ही किया वैसे ही सब। डब्ल्यू बराबर देखते ही answer M G L upon two N square. Okay, W बराबर एम जी एल अपान क्या टू, एन की वैल्यू कितनी है बेटा, यह फोर, फोर का स्क्वायर, डब्ल्यू बराबर M G L upon two, four का स्क्वायर सिक्सटीन इक्वल टू क्या हुआ एम जी एल अपान क्या हुआ बेटा सोलह गुणे दो बत्तीस, thirty two, thirty two, this is the answer. हो गया। तो कोई भी क्वेश्चन यदि है, कोई भी क्वेश्चन यदि ऐसा है कि या तो देखिए, या तो कोई चेन कहेगा, या तो कोई रस्सी कहेगा, कोई स्ट्रिंग है, चेन है, कुछ भी है, रोप है ना, कुछ भी कहा जाए बेटा। और कहा जाए कि कहीं कोई टेबल है, टेबल से उसका कुछ हिस्सा नीचे हैंग कर रहा है, तो उसको ना, अच्छा हाँ यहाँ कोई फ्रिक्शन वगैरह है नहीं, बस इतना है क्वेश्चन में ये रहेगा कि हाँ वो हैंग कर रहा, उसको खींचना है, ऊपर खींचना है। अब ये नहीं सोचिएगा कि हाँ तब फ्रिक्शन नहीं है तो कैसे हैंग कर रहा है, <laughs> ये सब काम नहीं करने का। आपको कह रहा है कि इतना हिस्सा हैंग कर रहा है, तो बताओ कि उसको खींचोगे कैसे, ऊपर कैसे लाओगे, अब लाने में उसको कितना वर्क करना पड़ेगा। There is no friction, friction का कोई नाम नहीं लिया गया है बेटा, बस इतना ही क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो एल बाई टू पर देखा है एम जी, देखिए एल बाई टू हैंग कर रहा था तो आंसर आया M G L by eight, L by three पर आया था M G L by eighteen, L by four पर आया है M G L by thirty two. तो very very fantastic trick, clear. मौखिक मार देंगे देख करके, चलिए मौखिक मारिए। हाँ अब बिना पेन उठाए मारिए। एक चेन है, एक टेबल से उसका एल बाई फाइव हिस्सा हैंग कर रहा है, यानी कि वन फिफ्थ ए बटा पांचवा हिस्सा हैंग कर रहा है, उसको खींचना है ऊपर टेबल पर लाने में कितना वर्क करना पड़ेगा, जल्दी बोलिए आंसर। हाँ M G L by two N square, तो M G L by two है ही है, और फा-, फाइव एन बराबर फाइव है, फाइव का square twenty five, twenty five into two यानी कि fifty, M G L by fifty, that is answer. सही, फैंटास्टिक, ओके। अब बेटा इसका एक्सप्लेनेशन, ये आया कहाँ से, चलिए पहले नोट कर लिया। हम जानते हैं कि अब इतना देखने के बाद में आपको मन नहीं कर रहा होगा कि ये आया कहाँ से, हाँ, उसके चक्कर में नहीं पड़ना चाहते होंगे। अब आप ये सोच रहे होंगे कि बस सर रहने दीजिए, अभी वो सब मत दिखाइए, नहीं देख लो कहाँ से आया, ठीक है। लेकिन हाँ ये आपको एग्जाम क्वालिफाई करना है तो ये तो तैयार होना चाहिए कि एम जी एल बाई, देखो बेटा, हाँ पहले तो बिल्कुल सही सोच रहे हो कि पहला काम ये होना चाहिए ना बेटा, आपको किसी को दिखाना नहीं हम तेजू खां हैं, हमको लंबा लंबा आता है, बड़ा बड़ा आता है, ये नहीं करने का। हमारा आंसर सही होना चाहिए, पेन वहीं लगे, पेन वहीं लगे जो करेक्ट आंसर हो, बस।
एक बार ऐसा हो जाए बाकी का काम अपने आप हो जाना है, है कि नहीं? पेन वहीं लगे, निशान वहीं लगे, आपका फिंगर वहीं लगे बेटा, आपका फिंगर वहीं पहुंचे, आपका पेन वहीं पहुंचे जो सही हो। ओके, इसके लिए हमको क्या सीखना है? फास्ट supertricks सीखने बेटा। टेक्निक पूरा Physics आपको थारो नॉलेज होना चाहिए, कंसेप्ट बहुत अच्छा होना चाहिए थ्योरी का, लेकिन आंसर मारने का गजब का तरीका होना चाहिए। उसी को कहते हैं तैयारी। तैयारी मतलब ये नहीं होता कि जैसे इंटर की पढ़ाई कर रहे थे कक्षा ग्यारह की, कक्षा बारह की, और या, हाँ जैसे B S C U S C की क्लासेस चलती, ऐसा नहीं। आपको कुछ सुपर फास्ट प्रोसेस चाहिए जो देखते ही आंसर मारे बेटा, उसे कहते हैं प्रिपरेशन। क्लियर? ओके, तो फिलहाल थ्योरी जब हम पढ़ते हैं तो थारो नॉलेज पढ़ते हैं, डीप स्टडी करते हैं, और साथ ही साथ उसके बाद हम क्या करते हैं, हर क्वेश्चन को सुपर फास्ट वे से कैसे सॉल्व किया जाएगा, इसलिए हम लोग supertricks भी देते चलते हैं। तो चलो बेटा, तो डब्ल्यू बराबर क्या हो गया, याद हो गया? याद रखना, रेड पेन से घेरो, बॉक्स बनाओ, रेड पेन से घेरो, डब्ल्यू बराबर M G L by two N square, always always always. Clear? आगे बढ़े, चलो। हाँ, अब हम जा रहे थे इसको प्रूफ करने, आ जाओ बस देख लेते हैं, दो मिनट, दो मिनट बेटा, बस इसका प्रूफ देख लेते हैं थोड़ा। चले, ये आया कहाँ से देख लेते, दो मिनट का है बस। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर चल रहा है, work power energy, most and most important chapter. बहुत सारे न्यूमेरिकल्स, बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे बेटा। हर एपिसोड, हर हर एपिसोड बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। किस एपिसोड में, किस एपिसोड, जैसे मान लो कि दो घंटे का लेक्चर बेटा, तो दो घंटे में किस मिनट पर कहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो आप आगे पीछे भगा करके जल्दबाजी में देखने की कोशिश कदापि नहीं करिएगा, उससे अच्छा मत देखिएगा। क्यों? क्योंकि मिस कर जाएंगे बेटा, देखना बेकार हो जाएगा। तो जब भी देखेगा बहुत सिस्टमेटिक ना, बहुत ही सिस्टमेटिक नोट्स बनाते जाइएगा, सारी बातें अच्छी तरह से समझिएगा, तब पढ़ाई का मजा आएगा बेटा। हाँ आ जाओ और आगे बढ़ते हैं। और अब है यहाँ पर, अब हम लोग यहाँ पे देखना था बेटा कि कैसे कहाँ से फार्मूला आता है और इसका प्रूफ क्या है। तो मैं इसको थोड़ा ना इसकी थ्योरी आई, चलिए देखा जाए इसकी थ्योरी क्या है। चलो ओके, तो बेटा यहाँ पे यह L बराबर स्मॉल एल, तो L यह कोई ना कोई हिस्सा होगा पूरे का, कोई ना कोई हिस्सा होगा। तो मान लिया जाए कि L बराबर है N by L by N है, यानी कि वन बाई एनवा ना, जैसे one by third, one by fifth, one by fourth, one by seventh, कुछ भी। तो L equal to L by N means कि एक बटा एनवा हिस्सा हैंग कर रहा है।
तो सीधी सी बात है, चेन यूनिफॉर्म है, होमोजीनियस एंड यूनिफॉर्म है बेटा, तो जितना टुकड़ा करेंगे मास भी उतना टुकड़ा हो जाएगा कि नहीं। मान लीजिए दस हिस्सा कर देंगे या ये चेन का दस हिस्सा करेंगे बेटा तो मास भी दसवां हिस्सा हो जाएगा ना। ओके, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो मास बेटा इसका जितना ही हैंगिंग पार्ट है, देखो बेटा ये इतना जो पार्ट हैंग कर रहा है यहाँ से लेकर यहाँ तक जो पार्ट हैंग कर रहा है इसका मास क्या हुआ, तो hanging mass of hanging part, mass of, mass of hanging part कितना हुआ बेटा, तो मास ऑफ हैंगिंग पार्ट सीधा सीधा हो जाएगा एम बाई एन हो जाएगा। क्यों हो जाएगा एम बाई एन? इसलिए हो जाएगा कि यदि दस टुकड़ा करेंगे बेटा तो ये टुकड़े का मान मास कितना हो जाएगा, कैपिटल जो पूरा था उसका वन बाई टेंथ, तो एम बाई एन हो गया बेटा। चलिए फंटास्टिक, अब आ जाओ देखना। जानते हो कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक मास यूनिफॉर्म है ना बेटा, तो जब वस्तु यूनिफॉर्म होती है तो सेंटर ऑफ मास आप पीछे ही पढ़ चुके हो, इसलिए पढ़े हो सेंटर ऑफ मास, बहुत गजब का पढ़े हो सब कुछ, जो ना पढ़े हो वो जल्दी से पढ़ डालेंगे पूरा सब कुछ पीछे। हाँ देखो, तो अब सेंटर ऑफ मास इसका कहाँ पर होगा बेटा, यहाँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक है, लंबाई है एल, तो सेंटर ऑफ मास ठीक बीच में अवश्य होगा, अवश्य ही यहाँ पर होगा सेंटर ऑफ मास, होगा बेटा, अवश्य ही होगा सेंटर ऑफ मास यहाँ पर। तो जब सेंटर ऑफ मास ठीक बीच में है तो जो किसको खींचना है, पूरे चेन को खींचना है ना, पूरे चेन को ले जाना है बेटा, जितना हैंग कर रहा है उसको। लेकिन जब भी आप potentialenergy निकालते हो तो याद रहे कि ग्राउंड से, यानी कि change in the potential energy will be always, always, आप लिखते हो potential energy M G H, H है क्या, तो याद रहे कि हमेशा एच सेंटर ऑफ मास की हाइट होती है बेटा। क्या, किसका हाइट, जैसे मास, वैसे मान लीजिए चेन बहुत लंबी है इतनी, तो पूरे चेन को नहीं देखोगे शिफ्टिंग, शिफ्टिंग देखोगे उसे सेंटर ऑफ मास की कितनी शिफ्टिंग हो रही है। तो एक्चुअल में जो यह पूरा लंबाई कैप स्मॉल एल है, तो सेंटर ऑफ मास इतना ही न जाएगा ऊपर बेटा, तो सेंटर ऑफ मास की जो शिफ्टिंग होनी है वह होनी है ये इतना केवल, कितना, एल बाई टू ही शिफ्ट करना है ना। तो सेंटर ऑफ मास को शिफ्ट किया जाता है बेटा, सेंटर ऑफ मास को शिफ्ट करना होता है। तो सेंटर ऑफ मास को यहाँ से लेकर के यहाँ तक यानी इतना खींचना है ऊपर, सेंटर ऑफ मास की शिफ्टिंग देखता है पूरा चेन, हाँ पूरी चेन चली जाएगी, सेंटर ऑफ मास इतना शिफ्ट होगा तब। तो जब सेंटर ऑफ मास इतना शिफ्ट होगा बेटा तो पूरी चेन ऊपर होगी। ओके, हो गया। अब जानते हैं आप क्या कि वर्क डन इक्वल टू होता क्या है बेटा। तो W बराबर वर्क डन बराबर होता है एम जी एच। W बराबर क्या होता है, एम जी एच होता है। अब W बराबर देखिए क्या हुआ ना, M, तो M अपान N, अभी अभी आपने बोला है कि एनवा पार्ट हो जाएगा ना, कितना मास को ऊपर ले जाना बेटा, इतना। यहाँ देखो, यहाँ यानी कि यूँ समझिए कि यहाँ पर M by N मास है, यह मास M by N यहाँ पर है, इसको L बाई टू ऊपर ले जाना है, तो इंटू जी इंटू क्या, L by two, L by two, H के स्थान पे L by two हो गया बेटा। अब क्या हुआ था फिर देखिए और आगे, W इक्वल टू कितना हुआ, M by N तो है ही, G into और क्या यहाँ पे देखना बेटा L, और स्मॉल l बराबर L by N, तो L अपान टू एन हो गया ना। देखिए बहुत सिंपल सा हो गया बेटा। चलो W बराबर कितना हुआ बोलो, हाँ बेटा W बराबर कितना हो गया, M G L, M G L upon two N square, two N square, this is the proof, M G L upon two N square, this is the very very fantastic proof. Okay, तो इस टाइप का क्वेश्चन आप तुरंत ही देखते मार देंगे, हाँ कुछ भी नहीं, सेकंड भी नहीं लगना बेटा, क्वेश्चन तुरंत ही आंसर आ जाएगा। चलिए अब मार के भी दिखाइए हमको। अगला क्वेश्चन मैं ठीक इसी से मिलता जुलता दे रहा हूँ, थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ बस, हाँ थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ, एक मिनट का समय लीजिए और सॉल्व करके दिखाइए। हाँ थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ बेटा, अब सॉल्व करके दिखाइए इसका। हाँ अब देखना बेटा, पहले तो एक यहाँ पर पॉइंट है कि एक मास बेटा, यहाँ पे मास है एम, उस क्वेश्चन पे जाने के पहले थोड़ा सा कुछ कंसेप्ट क्लियर कर दूँ बेटा। यहाँ पर एक मास है एम, इस मास को हम लोग तीन तरह से ले जा सकते हैं। इस मास को लेकर के जाना बेटा पॉइंट ए से, ये पॉइंट ए है बेटा, पॉइंट ए, पॉइंट ए से पॉइंट बी पर ले जाना है। इस मास को पॉइंट ए से पॉइंट बी पर ले जाना बेटा, यहाँ ले जाना है। इसको तीन तरीके से ले जाया जा सकता है। नंबर वन वे क्या है, नंबर वन में डायरेक्ट स्ट्रेट, नंबर टू क्या हुआ बेटा, कर्व बनाते हुए लेकर के गए along the, along the circular track, और यह है रेडियस है बेटा ना दो मीटर, जबकि ये ना बेटा यह, ये है दो मीटर इधर और यहाँ से दो मीटर इधर, मीन्स कि पूरा हो गया कितना बेटा फोर मीटर ना, या डायरेक्ट कर दे बेटा पूरा यहाँ से वहाँ तक है फोर मीटर। चलो बेटा, तो हम ऐसे सर्कुलर ट्रैक बनाते हुए लेकर के गए, एक एक तरीका था। दूसरा तरीका था बेटा कि पहले यहाँ लेकर के गए तब यहाँ पर लेकर के गए, यहाँ ले गए दस मीटर ना बेटा, यहाँ ले गए दस मीटर, यहाँ पर ले गए सिक्स मीटर और ऐसे तब वहाँ पर पहुँचे। एक तरीका ये था, ठीक। चलो अब आप ये बताइए कि आपके पास सपोज करिए कि यह जो डायरेक्ट ऊपर लेकर के जा रहे हैं ये वर्क था डब्लू वन, ये वाला वर्क था डब्लू टू। जब ऐसे लेकर के गए तो वर्क था डब्लू टू, और जब ऐसे लेकर के गए पहले, पहले यहाँ से यहाँ ले गए तब यहाँ पर यहाँ बी पर पहुँचे, तो वर्क था ना बेटा पूरा टोटल वर्क था डब्लू थ्री, इस प्रोसेस में वर्क था डब्लू थ्री। अब आपके सामने तीन ऑप्शन दिया हुआ है। Number one, W three will be greater than W two W one. Number दो, W three, W three less than W two less than W one. Number three बेटा W two greater than W two greater than W three बस लेस देन डब्लू वन। और फोर्थ ऑप्शन बेटा W one equal to W two equal to W three. कौन सा अच्छा लग रहा है? हाँ निशान मार दो बेटा, कौन सा अच्छा लग रहा है आपको? हाँ डब्लू थ्री पहले इतना गया तब फिर इतना गया, ये प्रोसेस था, लग रहा है कि यही ज़्यादा वर्क किया होगा। फिर उसके बाद में तब ये था ना, तब ये था। और इसमें देखो बेटा ये फोर मीटर डायरेक्ट था, ये सीधा गया था वहाँ पर। हाँ बेटा किसे मार दिया जाए तो हाँ आप हंड्रेड परसेंट श्योर होंगे, बिल्कुल सही है। क्या डब्लू वन बराबर डब्लू टू बराबर डब्लू थ्री। सवाल ये कि कैसे, देखो बेटा अब तो अब यहाँ पर दो बातें हैं, एक है पहला है कंजर्वेटिव शब्द, दूसरा है नॉन कंजर्वेटिव शब्द। तो याद रहे बेटा कि कंजर्वेटिव, कंजर्वेटिव फोर्स क्या होते हैं, तो कंजर्वेटिव फोर्स या कंजर्वेटिव फील्ड वह फील्ड या वह फोर्स होते हैं बेटा जिसमें work done does not depend on the path. Means कि वर्क क्या लिखेंगे, जल्दी मेरे साथ लिखिए, वर्क डन ना does not, does not depend, does not depend on path. अब द बेस्ट एग्जांपल इसका बेटा नंबर वन, नंबर वन ना ग्रेविटेशनल फील्ड है। नंबर वन बेटा ग्रेविटेशनल फील्ड है, और या ग्रेविटेशनल फोर्स कह दीजिए बेटा, फील्ड या फोर्स दोनों कह दीजिए, ठीक। और नंबर दो ले लीजिए इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड, या यहाँ पर भी वही बात इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड या फोर्स बेटा। तो ग्रेविटेशनल फील्ड, ग्रेविटेशनल फील्ड और इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड, ग्रेविटेशनल फोर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बेटा। ओके, तो कभी भी, तो अब जरा देखिएगा इलेक्ट्रिक फील्ड है, जैसे मान लीजिए एक चार्ज को दूसरे स्थान पर लेकर के गए, तो work done does not depend on the path, किस रास्ते से लेकर के गए हैं या उस पर डिपेंड नहीं करता, यह केवल इस बात पर डिपेंड करेगा कि जहां इनिशियल पोजीशन में पोटेंशियल कितना था और जहां पहुंचाए हो ना अंतिम में वहां पोटेंशियल कितना है। Means only depend on the potential difference, only depend on the potential difference, does not depend on the path. किस रास्ते से लाए हो डज नॉट मैटर। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए पाँच किलोग्राम की वस्तु हमको हाथ में उठा, उठा करके यहाँ पे रखना है, हाँ यहाँ पे रखना है हमको, यहाँ टेबल पे रखना है पाँच किलोग्राम की वस्तु। अब हम इसको उठा करके पहले ऊपर लेके गए पचास मीटर और तब ला करके रखे इस पे, या पहले हम बीस मीटर इधर लेकर के गए फिर घुमा करके ला के यहाँ रखे, या फिर कर्व बनाते हुए लेकर के ला करके यहाँ पर रखे, चाहे जहाँ पे रखे, बीच में आप कहाँ गए थे कोई मतलब नहीं है। शुरू में वह वस्तु कहाँ थी, अंत में आपने कहाँ रखा है, सीधा स्ट्रेट वर्टिकल मिला दीजिए उसको, सीधा स्ट्रेट वर्टिकल मिला दीजिए, जो हाइट होगी बेटा वही एच बनेगी, वही एच बनेगी, और उसके सेंटर ऑफ मास से सेंटर ऑफ मास नापा जाएगा। पहले सेंटर ऑफ मास कहाँ पर था, अंत में सेंटर ऑफ मास कहाँ पर है, दोनों को सीधा मिला दो बेटा, स्ट्रेट वर्टिकल, हाँ स्ट्रेट वर्टिकल मिला दीजिए, वही स्मॉल एच होगा। और डब्ल्यू बराबर change in the potential energy M G H होगा। ओके फैंटास्टिक। तो अब यहाँ आया बेटा क्या आंसर आया, डब्ल्यू वन बराबर डब्ल्यू टू बराबर W three does not depend on the way, because initial body is here and finally body is here in all the cases, in the first case also, in the second case also, in the third case also, and therefore, therefore in all the cases work done will be equal, will be same. Okay, clear बेटा? चलिए, तो लेकिन अब ये बात, लेकिन यह बात केवल और केवल कंजर्वेटिव फोर्स में होती है, नॉन कंजर्वेटिव फोर्स में कभी नहीं होता। नॉन कंजर्वेटिव फोर्स का द बेस्ट एग्जांपल बेटा फ्रिक्शन फोर्स ना, क्या फ्रिक्शन फोर्स। ओके, तो इसीलिए फ्रिक्शन फोर्स में कभी भी, जैसे मान लीजिए फ्रिक्शन फोर्स में वर्क डन कितना होता है डब्ल्यू बराबर, तो डब्ल्यू बराबर होता है बेटा F R into S. Friction force W बराबर एफ आर इंटू एस। चूंकि फ्रिक्शन फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों हमेशा एक दूसरे के अपोजिट होते हैं बेटा, इसीलिए फ्रिक्शन फोर्स का जो वर्क डन होता है वह हमेशा F R into minus S होता है बेटा, या डब्ल्यू बराबर एफ आर बराबर क्या होता है mu into N into S means displacement, this is the minus always. क्यों क्यों बेटा? क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स के द्वारा जो वर्क होता है वह हमेशा डिस्प्लेसमेंट जिधर बॉडी मूव कर रही होगी तो आप फ्रिक्शन उसके अपोजिट हो रहा होगा ना, जिधर आप फोर्स लगाए होंगे, जिधर आप फोर्स लगाए होंगे बेटा, तो फ्रिक्शन फोर्स देखिए फ्रिक्शन फोर्स एफ आर, जैसे मान लीजिए फॉर ए ब्लॉक है बेटा, और यह यस डिस्टेंस आप इसको इधर ले जा रहे हैं, फोर्स लगाए हुए हैं, इसको पुल कर रहे हैं, खींच रहे हैं, यह फोर्स लगा करके बेटा, तो इसको खींच रहे हैं आप इधर ना, आप वी वेलोसिटी इधर जा रहा है, friction just opposing F R, friction इधर है, तो मान लीजिए कि यदि आपने यस डिस्टेंस से चला बेटा, यस डिस्टेंस से चला, तो फ्रिक्शन के, फ्रिक्शन देखिए, तो फ्रिक्शन के द्वारा कितना वर्क किया गया, यानी कि work done against the friction is how much, यानी यू कहे कि फ्रिक्शन ने कितना काम किया बेटा, तो देखो तो क्या कहोगे एफ आर इंटू एस कहोगे, और ये कैसा है, दोनों के बीच में एंगल देख रहे हैं माइनस एक सौ अस्सी डिग्री बेटा, तो डब्ल्यू बराबर F R into S. Clear. तो यह माइनस क्या शो करता है, यह माइनस शो करता है बेटा कि जितना जो वर्क हुआ है ना वह उतनी एनर्जी लॉस हुई है। इसलिए कहते हैं कि जो फ्रिक्शन होता है वह always, friction is always dissipative force, यानी कि हमेशा एनर्जी को लॉस कराता है या हमेशा एनर्जी को लॉस कराता है बेटा। और फ्रिक्शन के अगेंस्ट जो वर्क होता है वह कभी भी स्टोर नहीं होता, यानी कि पोटेंशियल एनर्जी में फ्रिक्शन फोर्स के द्वारा जो वर्क डन होता है that work done never store in the form of the potential energy, हमेशा लॉस होता है, लॉस होता है, घट जाता है, इसलिए बेटा माइनस साइन है। ओके, चलो अब आ जाइए तो बेटा यहाँ जो कंजर्वेटिव फोर्स है ना बेटा, याद रखना कि कंजर्वेटिव फोर्स के लिए फार्मूला होल्ड करता है एफ बराबर minus D U upon D R ना बेटा, ये पीछे मैं बता चुका हूँ कहाँ पर, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन में, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन में बताया बेटा यहाँ पर, यानी कि इक्विलिब्रियम कंडीशन समझा रहा था कि इक्विलिब्रियम क्या होता है, बॉडी को हम कब कहते हैं इक्विलिब्रियम, तो वहाँ पर पढ़े हैं बेटा कि तीन तरह के इक्विलिब्रियम होते हैं, stable, non stable and neutral ना बेटा। तो वहाँ पर था सब पढ़ डालिए जम करके बेटा। तो F equal to minus D U by D R, this only exist for the conservative forces, this equation only exist for the conservative forces, this is not exist for the non conservative forces. मैं कहूँ कि क्या यह फार्मूला फ्रिक्शन फोर्स के लिए पॉसिबल है, तो आप कहोगे नहीं, यह केवल एंड केवल कंजर्वेटिव के लिए होता है बेटा। इसका मतलब यह हुआ कि potential energy d U is what, d U is the d U is the change in the potential energy, U is the potential energy, R is the displacement and F is the force. तो there is only relation, there is relation between the potential energy and force, only for conservative. Note करो, ओनली फॉर कंजर्वेटिव ये है। चल बेटा अब हम चलते हैं जहाँ पर हम लोग रुके हुए थे कि अभी अभी जो चेन वाला क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, अब वो चेन का एक दूसरा फॉर्म दिखाने जा रहा हूँ बेटा। अब अपने मन से आंसर दीजिए, सॉल्व करिए, आंसर दीजिए। हाँ बेटा, तो क्वेश्चन क्या है आइए देखते हैं। हाँ, यहाँ पर जल्दी से नोट कर लीजिएगा, कंजर्वेटिव, नॉन कंजर्वेटिव, कब वर्क डन स्टोर होता है पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में, कब वर्क डन पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर नहीं होता है, ये सारी बातें सब कुछ बिल्कुल क्लियर रहना चाहिए। हाँ, क्या पढ़ रहे हो? p100 physics. चलिए आ जाओ बेटा, अगला क्वेश्चन लिया जाए। यह एक टेबल है, यह एक टेबल बेटा, और ये टेबल ना, हाँ थोड़ा सा डबल हो गया, सिंगल कर दें बेटा इसको। चलो देखो, तो यह एक टेबल, टेबल थोड़ा इस तरह से इंक्लाइंड प्लेन के जैसा बना रहा है बेटा टेबल ऐसे, और ये ग्राउंड, ये ग्राउंड, यह एंगल है 30 डिग्री, और अब चेन इस पे रखा गया बेटा। देखो ये टेबल है ना, ये टेबल है बेटा, और चेन देखिए यहाँ पे रखा गया है, ये चेन रखा गया देखो इस पर, ठीक, हाँ ऐसे ऐसे चेन रखा गया बेटा ना, ओके या। और जस्ट वही total mass of the chain, total mass M, chain का टोटल मास, टोटल लेंथ एल है ना, और जो हिस्सा हैंग कर रहा है वो small L from here to here, यानी कि एल इक्वल टू ना बेटा कितना, कुछ भी ले लीजिए, एल बाई एल बाई ले लेते हैं फोर, चलो तो L equal to L by four ना, total length L equal to L by four. Question वही वही, हाँ बिल्कुल वही, क्या कि work, work required to pull chain on the table, on the, on the table. Chain को टेबल पर लाने के लिए कितना वर्क करना पड़ेगा? चलिए try to do the question. हाँ इसको सॉल्व करने की कोशिश करिए, ट्राई टू सॉल्व। हो गया, आ जाइए। अब इसको मैं सॉल्व कर रहा हूँ, यहाँ पर रोक करके बेटा सॉल्व करिए और अपना आंसर मिलाइएगा। आ जाइए, मैं करूँ, चलिए ओके। तो अभी अभी मैं कुछ बातें बताया हूँ आपको कि कंजर्वेटिव जब जो चेन को हमको खींचना है ऊपर बेटा, तो ग्रेविटी के अगेंस्ट वर्क होना है, तो वर्टिकल चाहिए ना डिस्टेंस। हाँ हमेशा अभी अभी सिखाया हूँ बेटा, चाहे जिस रास्ते पर ले जा रहे हो हम, तिरछा इधर उधर कर्व बना करके, चाहे जहाँ पर भी, does not matter. Work done W will be, W will be only M G H, W will be only always W बराबर एम जी एच। और एच का कैलकुलेशन कहाँ से, शुरू में पहले कहाँ था सेंटर ऑफ मास, अंत में कहाँ पर है सेंटर ऑफ मास के बीच का वर्टिकल डिस्टेंस। वर्टिकल डिस्टेंस जो भी होगा बेटा, centre of mass initial, centre of mass final, दोनों के बीच का वर्टिकल डिस्टेंस जो भी होगा वही स्मॉल एच कहलाएगा। और work done always M G H. तो since you know W बराबर M G H. This is the H is the vertical distance between the two positions of center of mass. Therefore now ये देखो बेटा एल है ना, यहाँ से यहाँ से यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो पहली बात यह है कि जो मास हैंग किया बेटा यहाँ पर एल बाई फोर है, तो यदि मान लूँ मैं कि स्मॉल एम मास हैंग कर रहा है तो मास हैंग, मास हैंग कितना हो जाएगा बेटा, स्मॉल एम में यदि मानूं तो स्मॉल एम बराबर mass hang equal to will be how much, one by fourth part is hanging and therefore the mass of the hanging part will be one fourth. तो M by four, no problem, M by four हुआ, ओके। अब क्या चाहिए, जी और एच चाहिए। एच के लिए क्या करना होगा जानते हो, हॉरिजॉन्टल ऐसे लेटरल है बेटा तो इंक्लाइंड है, वो तो लेना नहीं है ना, आपको लेना क्या है, वर्टिकल। तो vertical, okay, this will be the vertical. Chain यहाँ है बेटा ऐसे, लेकिन आपको वर्टिकल शिफ्टिंग चाहिए, वर्टिकल शिफ्टिंग चाहिए। तो जब वर्टिकल शिफ्टिंग चाहिए बेटा तो ओके देखना ये थर्टी डिग्री, तो this will be also thirty degree, पक्का होना है ना, हाँ देखो बेटा ना अल्टरनेट एंगल है, तो ये थर्टी डिग्री, तो this will be also thirty degree, thirty हो गया बेटा। अब यह है एल बाई फोर, तो यह इतना क्या हुआ, ये इतना क्या हुआ, एल बाई फोर, देखना बेटा L by four what sine, L by four sine thirty degree हुआ बेटा। तो L by four sine thirty, तो this is the since L by four, therefore this will be L by four sine sixty. तो एल बाई फोर और क्या हुआ बेटा, L by four mine L by four sine sixty, sine thirty, sine thirty means one by two means कि एल बाई एट हो गया बेटा। ध्यान दीजिएगा ये तो मास कितना हुआ बेटा, मास है एम बाई फोर, और यहाँ पे देखो यह देखना ध्यान दीजिएगा कि यह वर्टिकल हाइट कितना, वर्टिकल हाइट से मतलब है इस यह यहाँ पर है तो यहाँ से तो मास कैलकुलेट कर लिया हमने कि एम बाई फोर मास है टोटल यहाँ पे हैंग कर रहा है, M by four mass hang कर रहा है, लेकिन वर्टिकल हाइट कितनी है या शिफ्टिंग कितनी होनी है, तो ये वर्टिकल हाइट है, वर्टिकल से ही मतलब होता है बेटा, ये वर्टिकल एल बाई एट है।
और जानते हो कि जब वर्टिकल है तो सेंटर ऑफ मास की हाइट क्या होगी, तो सेंटर ऑफ मास जस्ट जो भी है ना बेटा, इसके ठीक बीच में होगा कहीं, यानी कि सेंटर ऑफ मास देखो बेटा, ये शिफ्टिंग सेंटर ऑफ मास हमको चाहिए, सेंटर ऑफ मास, तो एच ये फाइनल एच ये आया, सेंटर ऑफ मास में कितनी शिफ्टिंग होनी है, तो एच बराबर क्या हुआ देखिए, एल बाई एट का हाफ हो गया, तो L by eight into one by two हो गया, मीन्स कि what is the required H, that is L by sixteen, L by sixteen, fantastic. तो एच की वैल्यू है बेटा एल बाई सिक्सटीन, पक्का। अब जा देखना डब्ल्यू बराबर कितना हुआ, हाँ क्लियर हो गया ना बेटा, वर्टिकल। अभी इसलिए पहले मैं आपको कंसेप्ट सिखाया हूँ, कंजर्वेटिव नॉन कंजर्वेटिव क्या होते हैं बेटा, और जो हम जब डब्ल्यू बराबर एम जी एच में जो एच लेते हो बेटा वो कहाँ पर है, कहीं पर कोई भी वस्तु तिरछी हो ना, इंक्लाइंड प्लेन पर रखी हो, चाहे जहाँ पर रखी हो, हमेशा जब भी डब्ल्यू का कैलकुलेशन करिएगा तो पहले देखिएगा कि इनिशियल में सेंटर ऑफ मास कहाँ था और फाइनल में कहाँ पर है, और सीधा वर्टिकल की जरूरत होती है बेटा, वर्टिकल ना, वर्टिकल। ओके चलिए आ जाइए, चलो बेटा, तो डब्ल्यू बराबर कितना हुआ, M, what is value, M by four, तो M by four into G into H बराबर कितना बेटा, एल बाई सिक्सटीन, तो एल बाई सिक्सटीन। हाँ बेटा आ जाओ, अब कितना हुआ, तो डब्ल्यू बराबर एम जी एल अपान कितना, सोलह गुणे चार यानी sixty four, so much, so much joule, this is the work done, fantastic. हाँ अब कहोगे ना बेटा, अब कहोगे कि सर वो वाला क्यों नहीं लगाए, कौन, M G L by M G L upon two N square. तो देखो बेटा यहाँ पर नहीं लगेगा, क्यों नहीं लगेगा, क्यों, देख रहे हो ना यहाँ पे एल, तो आपको एल बाई फोर यहाँ है बेटा, जब यहाँ हम लोग किए हैं तो आया है एल बाई एट आया है, आया है ना, देख रहे हो ना। तो जो मास है एम बाई फोर है, देखो तो बेटा एम मास एम बाई फोर है, और यह यानी कि यहाँ पर इंक्लाइंड प्लेन पर जो यदि वर्टिकल होता तो सीधे लग जाता, शिफ्टिंग होती। अब यहाँ पर क्या हो रहा है बेटा, यहाँ पर हमको जो दिया है एल बाई फोर वह यहाँ दिया है, वर्टिकल का नहीं दिया हुआ, इसलिए जब वो फार्मूला इन, जब इंक्लाइंड प्लेन पर आ जाएगा तो साल नहीं होगा, यानी कि आंसर उससे नहीं निकाला जाएगा, आंसर उससे निकाला जाएगा बेटा। इसीलिए हमने वहाँ पर बताया था आपको दोनों मेथड कि जनरली आपसे जो पूछा जाता है वो वर्टिकल वाला पूछा जाता है कि चेन जो हो रही है, चेन है, रोप है, थ्रेड है, धागा है, रस्सी है, कुछ भी, तो वह वर्टिकल हैंग किया होता है। एल इस, स्मॉल एल बराबर कैपिटल एल बाई थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, फाइव हो सकता है, आठ हो सकता है, दस हो सकता है, कुछ भी एनीथिंग। तो फार्मूला जानते हो, सुपर ट्रिक क्या, M G L by two N square. लेकिन कब? जब स्ट्रिंग वर्टिकल रहेगी तब, और जब ऐसा हो जाएगा तब, तब ऐसे करना पड़ेगा। क्यों नहीं लागू हो रहा बेटा? क्योंकि यह इंक्लाइन प्लेन पर है, यहाँ मास और मास, मास, मास ना बेटा और वर्टिकल दोनों एक डायरेक्शन में नहीं है, और वहाँ पर क्या था, दोनों एक डायरेक्शन में थे, तो वहाँ कोई चेंजिंग नहीं करना था, सीधे फार्मूला वहाँ लग रहा था। ओके, हमारे समझ में बेटा क्लियर हो गए होंगे। एक बार फिर से सुनो बेटा, पहला step, first step mass calculate कर लेना कि कितना मास हैंग किया है। दूसरा स्टेप, दूसरा स्टेप बेटा सेंटर ऑफ मास की वो देख लेना पोजीशन कहाँ पर है, और सेंटर ऑफ मास को टेबल पे पहुंचाना, बस इतना ध्यान देना। पूरा चेन कहाँ है इससे आपका कोई लेना देना नहीं। सेंटर ऑफ मास गजब का पढ़े हो पीछे, पक्का पढ़ लेना, तब ये सब काम करना इधर। हाँ एकदम सिस्टमेटिक पढ़ना, मैं जैसे पढ़ा रहा हूँ तभी एकदम पिछला वीडियो पूरा हो तभी अगला पढ़ना है बेटा अच्छी तरह से, ज़बरदस्त कमांड के लिए, Physics को अपने मुट्ठी में लेने के लिए बेटा। ओके, क्या पढ़ रहे हो? P100 physics, come on the point. तो अब पूरा जानते हो कि what is the centre of mass? Centre of mass is a point at which you can consider that the total mass of the body is concentrated. यानी कि जैसे मान लो बेटा पाँच किलोग्राम की कोई वस्तु है, पाँच किलोग्राम की कोई वस्तु है और उसको एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर उठा रहे हो, अब वस्तु बहुत, बहुत डायमेंशन, उसका आकार बहुत बड़ा है, जैसे रुई का गट्ठर है, हाँ इतना गट्ठर है और है पाँच किलो ना बेटा, और उसकी लंबाई है उसकी एक मीटर है। मैं कहूँ कि रुई के गट्ठर को पाँच किलोग्राम का रुई का गट्ठर था, उसको उठा करके दस मीटर ऊपर रखे हो बेटा ना, तो दस कहाँ से नापोगे? <laughs> दस मीटर कहाँ से नापोगे? गट्ठर के नीचे से कि गट्ठर के ऊपर से, आकि गट्ठर के बीच से? हाँ यही है ना। तो यस, तो this is the concept of the work energy power. यानी कि अब पहले क्या देखोगे बेटा, अब पहले देखोगे गट्ठर को पूरा देख लो, देख लिया गट्ठर, हाँ रुई का गट्ठर है बेटा, देख लिया, ओके। आप देखोगे उसका ना चारों तरफ से एक जैसा होगा, होमोजीनियस होगा, यूनिफॉर्म होगा, तो उसका सेंट्रल पॉइंट ही यानी कि उसका ज्योमेट्रिकल पॉइंट ही यानी कि उसका सेंटर ही सेंटर ऑफ मास होता है। अदरवाइज देखेंगे उसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पर है बेटा, तो सेंटर ऑफ मास देखेंगे ना, निशान मार दिया सेंटर ऑफ मास पर। अब फिर देखोगे जहाँ उठा के ले जाके रखे हो ना, ना। तो जहाँ रखे बेटा, अब वहाँ देखोगे कि वहाँ सेंटर ऑफ मास क्या है, तो अब पूरा रुई का गट्ठर ना देखो कि गट्ठर का छत कहाँ पर है, छत, गट्ठर का बेस कहाँ पर है, उस सब के चक्कर में ना पड़ो ना, कुछ नहीं। आप देखो केवल बेटा सेंटर ऑफ मास पहले वाला कहाँ था, सेंटर ऑफ मास बाद वाला कहाँ है, सेंटर ऑफ मास वन वाला इनिशियल एंड फाइनल के बीच की vertical height, vertical height, vertical height only, वही हुआ एच। तो what is the work done, M G H, है ना बेटा। चलो ओके, तो first step, first step you have to determine the value of the hanging part m by 4. In the second step you have to determine the h. What is the h? Okay, what is the h? और h के लिए पहले क्या करो बेटा, वर्टिकल डिस्टेंस निकाल लिया है, देखो एल बाई एट आया है, h निकाले उसका आधा हो गया बेटा ना, आधा हो गया, एल बाई सिक्सटीन हो गया है। बस तीसरे स्टेप में डब्ल्यू का मान निकाल दिए हो। चलिए अब अगला क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, सॉल्व करके इसको आंसर निकाल दीजिए। देखिए आ गया, हाँ अपने मन से करिए, आप आ जाइए। एक और क्वेश्चन दे दूँ इस पर, हम्म, एक क्वेश्चन और ले लो बेटा, अपने मन से निकाल लो आंसर, इंक्लाइंड प्लेन वाला। हाँ बेटा चलो वैसे ही वही क्वेश्चन ले लो फिर से। ये कोई इंक्लाइंड प्लेन का, ये कोई एक टेबल है और इस पर एक चेन रखी हुई है इस तरह से बेटा, और ये सरफेस ऐसे है और ये एंगल दिया है 45 डिग्री बेटा, यह एंगल दिया 45। हाँ ओके चलो अब चेन कितनी हैंग कर रही है देखिए, तो यहाँ पे कुछ हिस्सा बेटा चेन का हैंग कर रहा है यहाँ पे इतना, यानी कि यह है एल और एल बराबर कितना बेटा, L by two. Okay half portion hang कर रहा है इसका ना, या चलो एल बाई, हाँ कुछ और ले लेता, एल बाई थ्री ले लेता हूँ, हाँ कोई बात नहीं, कुछ भी ले लिया जाए। चलो बेटा, और टोटल मास कितना दिया हुआ है, तो चलो बेटा टोटल मास है एम, टोटल लेंथ है एल। ओके तो हैंगिंग पार्ट को आप ऊपर खींचना है ना, work, work required to pull hanging part, hanging part upward, work required to pull hanging part upward. चलो बेटा हाँ निकालो आंसर निकाल लीजिए, जरूर पक्का सॉल्व कर लो बेटा।
हम्म, हो गया। हाँ, वीडियो को रोक कर लो बेटा। अब आइए आंसर मिला लीजिए अपना, सॉल्व करो, पहले अपने मन से सॉल्व करो बेटा, उसके बाद मैं सॉल्व कर रहा हूँ, अपना आंसर मिलाइए। चलो बेटा, पहला स्टेप तुरंत फटाफट आ जाओ। चलो बेटा, मास कितना है इनका बेटा? हाँ जल्दी एक लाइन में बोलो जल्दी, एम बाई थ्री, हाँ एम बाई थ्री, एक हो गया। अब देखो सामने ये 45, this is also 45, इस एज पॉइंट से सीधा वर्टिकल ड्रा कर दीजिए बेटा, एक वर्टिकल लाइन खींच दीजिए। तो यह है एल बाई थ्री, तो यहाँ कितना बनेगा बेटा, ये बनेगा एल बाई थ्री, हाँ कैपिटल एल बेटा, एल बाई थ्री क्या sine 45 degree. Okay fantastic. देखो बेटा ये वाला बनेगा ना, एंगल के सामने हमेशा, एंगल के सामने हमेशा साइन होता है बेटा। तो एल बाई थ्री, हाइपोटेनस पे क्या है L by three, L by three sine forty five हो गया। कितना आएगा सॉल्व करें बेटा, सॉल्व कर दो तो, तो L by three sine forty five means one by root two, root two से नीचे पर मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो कितना बन जाएगा बेटा, तो बन जाएगा ना रूट टू, देखो रूट टू ऊपर हो गया रूट टू, और नीचे कितना हो गया बेटा एल अपान क्या, एल अपान टू, तो थ्री पहले से ही था, रूट टू रूट टू कितना हो जाएगा टू, मीन्स कि root two L upon six. Fantastic. चलो बेटा अब आ जाओ, तो सें-, हमको तो चाहिए क्या अगला स्टेप, हमको तो चाहिए सेंटर ऑफ मास की हाइट। तो ये जानते हो उसका आधा सेंटर ऑफ मास यही एच होगा, इसका मतलब कि एच बराबर कितना होगा बेटा, देखो तो एच बराबर कितना हो जाएगा, आ जाओ एच बराबर बोलो, इसका आधा हाफ हो जाएगा ना, तो रूट टू एल अपान कितना सिक्स, और हाफ का मतलब दो से डिवीजन कर दो, तो एच बराबर कितना होता, फिर से देखो root two L upon twelve. बस देखिए बहुत आसान सब कुछ हो गया बेटा। बस अब देखो, अब इस चेन को पूरा ऊपर ले जाने में कितना वर्क करना पड़ेगा ना, तो बहुत आसान देखिए डब्ल्यू बराबर कितना होगा बेटा, तो डब्ल्यू बराबर M G H, okay W बराबर एम, एम बराबर देखो हाँ M by three G H, हाँ बेटा ये, आ, ये क्या बेटा एच बराबर कितना है, अच्छा हाँ ठीक है, चलो हाँ ठीक है, यहाँ तक एम एच की वैल्यू हटाइए। अब हाँ बेटा अब डब्ल्यू बराबर एम जी एच निकाल रहे हैं हम लोग, एम जी एच, चलो एच की वैल्यू यहाँ रखा जाए तो M by three और एच, तो एच बराबर कितना, रूट टू एल, तो रूट टू एल अपान क्या, ट्वेल्व हो गया। आ जाओ डब्ल्यू बराबर M G L, M G L, तो यहाँ रूट लगा दो, डब्ल्यू बराबर रूट टू, नहीं बेटा रूट टू ऊपर आया पहले से ही, एम जी एल अपान कितना, हाँ बेटा तो यहाँ चेक कर लेना बेटा, एम, हम लोग हाफ किए हैं ना, हाँ ठीक है, एच किए हैं बेटा, हाँ ठीक है। तो ट्वेल्व, तो twelve into three, thirty six, thirty six क्या जूल्स, तो डब्ल्यू बराबर root two M G L upon thirty six joules, that is the answer हो गया। आ जाओ, चलिए अब टॉपिक चेंज करते बेटा, तो ये सबका तैयार हो गया होगा, फर्स्ट क्लास, कहीं कोई डाउट नहीं होगा। स्टेप समझ गए क्या करना है, मास कितना हैंग कर रहा है, शिफ्टिंग कितनी हो रही है सेंटर ऑफ मास में, वह एच होता है, और डब्ल्यू बराबर एम जी एच। चलिए अगला क्वेश्चन, अब टॉपिक, हाँ अब टाइप बेटा अगला दूसरे टाइप का क्वेश्चन, हाँ आ जाओ बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन। अब है क्वेश्चन कि ये ट्रेन जा रही है बेटा, हाँ ट्रेन का बहुत सारे क्वेश्चन पीछे पड़े हुए हो ना, यह ट्रेन जा रही है, हम्म? हाँ, और ये ट्रेन में एक आदमी है ना बेटा, जो एक सूटकेस को, ठीक, हाँ एक आदमी बेटा जो अपने सूटकेस को खींच ले आ, रहा है, ठीक, हाँ ये आदमी ले रहा, जा रहा है सूटकेस अपना, एक मान लो ये सूटकेस है बेटा, और इस सूटकेस को खींच रहा है, ठीक, हाँ यहाँ लेके जा रहा है, कितना, तो यह सूटकेस को दो मीटर पर सेकंड से खींच रहा है, यानी कि एक सेकंड में दो मीटर खींच रहा है सूटकेस को, और ट्रेन की स्पीड है एट मीटर पर सेकंड, ट्रेन जा रही है आठ मीटर पर सेकंड से, और यह आदमी ट्रेन के अंदर अपने सूटकेस को एक स्थान से दूसरे स्थान को खींच रहा है बेटा ना, हाँ, या धक्का दे रहा, पुश कर रहा, मान लो, चलो पुश कर रहा है, हाँ पुश कर रहा बेटा, तो कितना, किस वेलोसिटी से, दो मीटर पर सेकंड से अपना सूटकेस है वो धक्का दे रहा है ना, हाँ, किधर, जिधर, जिधर ट्रेन जा रही है उधर एट मीटर पर सेकंड की स्पीड से ट्रेन जा रही है, और यह दो मीटर पर सेकंड की स्पीड से पुश कर रहा है उसको। ओके, कितनी देर तक पुश किया है, तो what is, what is work done in two second, what is work done in two second, what is work done in two second, number one with respect to क्या, ट्रेन, और दूसरा with respect to ground. What is the work done in two second by person, इस आदमी ने दो सेकंड में कितना काम किया? बहुत आसान बेटा, हाँ बहुत ही आसान। चले आंसर मारिए, हाँ आंसर निकाल लो, आंसर निकाल लो बेटा, हो गया, सॉल्व कर लिया। फिर से देखिए, ये ट्रेन है, यह एक ट्रेन है, आठ मीटर पर सेकंड की स्पीड से जा रही है। ये एक आदमी ट्रेन के अंदर है, ये इसका सूटकेस है, इसको ना, ये अपना सूटकेस बेटा इसका, इस सूटकेस को दो मीटर पर सेकंड की स्पीड से यह पुश करता है, पुश। दो सेकंड में work done by the person क्या होगा? ट्राई टू डू, कोशिश करिए। हो गया, चलिए आ जाइए। अब आंसर देखो बेटा, पहले में पार्ट में कहा गया है कि विथ रिस्पेक्ट टू ट्रेन, यानी इसका मतलब यह हुआ कि work done depend on the frame of reference, सीधी सी बात हो गई। Work done depend on the frame of reference, okay, हाँ, work done depend on the frame of reference, तभी तो भाई दो में पूछा जा रहा है ना, W R with respect to train. चलिए डब्ल्यू बराबर हम लोग जानते हैं कि होता है एफ, हाँ डब्ल्यू बराबर होता है बेटा एफ और क्या, और क्या बेटा, तो एफ इंटू इंटू क्या, एफ इंटू एस या एफ इंटू डी, डिस्प्लेसमेंट, ठीक। हाँ अब कितना फोर्स लगाया है बेटा, तो यह भी दिया रहेगा आपको, एफ दिया हुआ है यहाँ पर एफ, और एफ बराबर सपोज करिए है बेटा आ, ये ट्वेंटी न्यूटन। हाँ एक बार फिर से कोशिश करो बेटा, एफ का मान भी दिया हुआ है। हाँ चलिए एक बार फिर से कोशिश करो बेटा, आदमी ट्वेंटी न्यूटन का फोर्स लगाया हुआ है, हो गया, आ जाइए। चलिए देखिए मैं सॉल्व कर रहा हूँ बेटा, तो डब्ल्यू बराबर एफ इंटू डी, तो डब्ल्यू बराबर देखिए जब हमको आंसर देना होगा ट्रेन के सापेक्ष वर्क डन क्या है, ट्रेन के सापेक्ष वर्क डन क्या है, तो जिसके सापेक्ष यानी कि विथ रिस्पेक्ट टू जिसके देखा जाता है डिस्प्लेसमेंट उसी पर मेजर करना होगा। तो डिस्प्लेसमेंट इस पर ट्रेन पर ही मेजर करना है, ट्रेन के फ्लोर पर। तो ट्रेन के फ्लोर पर दो मीटर पर सेकंड से है और दो, दो सेकंड तक वह पुश किया है, तो फोर्स तो हो गया ट्वेंटी न्यूटन क्योंकि दिया हुआ है। और रहा बात डिस्प्लेसमेंट की, तो डिस्प्लेसमेंट हो गया V into D, velocity into time displacement बताएगा। तो डब्ल्यू बराबर ट्वेंटी इंटू we, दो मीटर पर सेकंड है, टाइम कितना है दो सेकंड है, तो डब्ल्यू बराबर कितना हुआ eighty new, eighty joule, eighty joule हो गया। ये था पहला आंसर किसका, ये था विथ रिस्पेक्ट टू ट्रेन। अब आ जाइए विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड की जब बात करेंगे बेटा, तो हमको डिस्प्लेसमेंट ग्राउंड के सापेक्ष देखना होगा कि ग्राउंड के सापेक्ष क्या था। आइए देखिए जरा सा, टी बराबर जीरो पे यदि माना जाए कि ग्राउंड पर यहाँ है, ये लोकेशन यहाँ, यहाँ पॉइंट मार दीजिए, टी बराबर जीरो पर ग्राउंड पर निशान लगा दीजिए, लगा दिए बेटा। चलिए अब दो सेकंड में बोलिए कि अब यह सूटकेस दो सेकंड में कहाँ पहुँचा होगा। तो चूंकि दो सेकंड में यह पर्सन इसको ना दो मीटर पर सेकंड के स्पीड से यह आगे ले गया है, तो यहाँ मिला है डिस्प्लेसमेंट we into T मिला है। यदि ट्रेन रेस्ट में होती तब डिस्प्लेसमेंट इसका रहा होता फोर मीटर, लेकिन ट्रेन मोशन में थी तो आठ मीटर पर सेकंड की स्पीड से इस सूटकेस को ट्रेन भी तो ले गई है ना आगे। तो रियल डिस्प्लेसमेंट यह देखा जाए बेटा, यहाँ से ग्राउंड पे डिस्प्लेसमेंट देखें तो टी बराबर जीरो पर यहाँ था ये सूटकेस, ट्रेन रेस्ट में होती तो यह यहीं पे रहता, लेकिन चूँकि ट्रेन मोशन में थी इसलिए अब सूटकेस कहीं आगे हो गया होगा। क्यों? क्योंकि इतने देर में ट्रेन आगे निकल चुकी होगी सूटकेस को लेकर के। तो एक तो दो डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर हुए, एक तो सूटकेस का अपना और प्लस जो ट्रेन लेके उसको आगे गई है वह, तो टोटल डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे बेटा यहाँ पे। तो W बराबर कितना हुआ, तो W बराबर क्या, F इंटू हाँ D किसका, ट्रेन का, प्लस यानी ट्रेन जितनी गई होगी सूटकेस उतना आगे गया होगा, प्लस और क्या D और किसका, मैन, मैन के द्वारा जो भी पुश किया गया है वो मीन्स कि W बराबर कितना हुआ, F इंटू D ट्रेन का कितना हुआ, उसकी वेलोसिटी 8 मीटर पर सेकंड थी तो 8 इंटू दो सेकंड में था, प्लस इसका कितना था, इसकी वेलोसिटी 2 मीटर पर सेकंड थी, 2 हुआ। हो गया बेटा। चलिए अब यहाँ पे आते हैं, आगे देखते हैं बेटा। तो W बराबर कितना हुआ, ग्राउंड के सापेक्ष हम लोग निकाल रहे हैं विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। देखिएगा F 20, तो 20 इंटू हाँ यहाँ पे क्या आया, आठ गुणे दो हो गया बेटा सोलह, और ये है दो दो चार, यानी कि ट्वेंटी सिक्सटीन और फोर ट्वेंटी, तो इंटू ट्वेंटी, तो W बराबर कितना हो गया four hundred, four hundred joules. तो this is the work done. तो work done, work done with respect to ground is the four, four hundred joule, whereas the work done with respect to the train will be the only 80 joule. So this is the concept of the physics. Okay, clear? तो ये कंसेप्ट था बेटा। क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करेंगे आप, हाँ this is the physics, p100 physics. Okay, आइए नेक्स्ट पॉइंट, अगला क्वेश्चन, ठीक बेटा, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है। जब भी कभी इस तरह का क्वेश्चन आए बेटा तो ध्यान देना कि रियल डिस्प्लेसमेंट उसका कितना है, डिस्प्लेसमेंट किस कारण से हुआ है उससे नहीं मतलब है ना, जिसका जा-, जिसके सापेक्ष पूछ रहा है उसके सापेक्ष ले। जैसे मान लीजिए कि ग्राउंड के सापेक्ष, इसका मतलब है कि ग्राउंड पर डिस्प्लेसमेंट कितना है, और यदि पूछे कि ट्रेन के सापेक्ष या बस हो, ट्रेन हो, कार हो, कुछ भी, तो यदि ट्रेन के सापेक्ष तो देखेंगे ट्रेन के सरफेस पर यानी कि उसके फ्लोर पर, उसी फर-, उस फर्श पर डिस्प्लेसमेंट कितना है, यानी कि जिसका पूछेगा उसका आप डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे ना, उस पर निकालेंगे आप डिस्प्लेसमेंट। चलो बेटा अब आ जाओ अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ले, लेते हैं।
हाँ बेटा, अब है क्वेश्चन हम लोगों का मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चन ही हैं सब कुछ। चलो बेटा, हाँ अगला क्वेश्चन आंसर देना बेटा। चलो यहाँ पर एक रॉड है ना, एक रॉड बेटा, यह यूनिफॉर्म है, होमोजीनियस है, लेकिन डेंसिटी रॉड की दी हुई है, डेंसिटी ऑफ रॉड ना दिया हुआ है, आ, lambda equal to, lambda equal to बेटा टू, टू, आ, एक्स ना kilogram per metre, two x where x is the length, where x equal to length of rod. Total लंबाई रॉड की दी हुई है, हाँ total length of the rod, total length of rod दिया हुआ है बेटा, टोटल लेंथ दिया हुआ ना 9 मीटर। तो कह रहा है कि इसी पोटेंशियल एनर्जी बताओ, पोटेंशियल एनर्जी पूछ रहा। चलो सॉल्व कर दो बेटा, पोटेंशियल एनर्जी पूछ रहा है इसका। हम्म, बहुत ही मस्त question. What is the potential energy rod का बेटा पोटेंशियल एनर्जी पूछ रहा। हम्म, और एक बात और दिया हुआ बेटा, टोटल रॉड की लंबाई दी हुई ना, और टोटल मास भी दिया हुआ है, टोटल मास दिया हुआ है फाइव के जी, टोटल मास बेटा फाइव नहीं फिफ्टीन, टोटल मास है फिफ्टीन के जी, टोटल मास फिफ्टीन के जी दिया बेटा, टोटल लेंथ दिया हुआ रॉड का 9 मीटर, और आपसे कह रहा है कि जो लेमडा है डेंसिटी है वो टू एक्स किलोग्राम पर मीटर है, तो पोटेंशियल एनर्जी पूछा बेटा, इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी। चले सॉल्व करिए, हो गया बेटा, आ जाओ। चले मैं करूं, हाँ आंसर मिलाइए अपना। बेटा यदि ये बात हमको पता चल जाती कि इसका पोटे-, इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ पर है, यदि हाइट एच पता चल जाए ना ग्राउंड से बेटा, तो पोटेंशियल एनर्जी तो तुरंत ही बता देंगे कि पोटेंशियल एनर्जी बराबर होता है क्या, M G H, where M is the total mass, G you know, H is the height of the height of the centre of mass. This is the fantastic trick to solve the question. M G H, potential energy is always M G H. तो H you have to determine this H, H is the height of the centre of the mass from the ground.
चलो तो अब जा देखो बेटा, यह है ग्राउंड, ये हमको बताना है, ये है सेंटर ऑफ मास। तो हम लोग सेंटर ऑफ मास अभी पीछे पढ़े हैं, क्या फिर से प्रूफ किया जाए बेटा, वो रिजल्ट यदि आपको याद है तो that is the very very fantastic. क्या एक रॉड था ना, देखो बेटा एक रॉड था, याद आ रहा है? हाँ, सेंटर ऑफ मास में प्रूफ किया हूँ वहाँ पर एक रॉड था, कंटिन्यूअस सिस्टम का सवाल बेटा। तो एक रॉड था, इसका डेंसिटी थी lambda equal to lambda naught. देखो क्या डेंसिटी आई थी बेटा, lambda equal to lambda naught, क्या लेमडा नॉट एक्स डेंसिटी थी, थी ना। और इसका सेंटर ऑफ मास हम लोग निकाले थे इस रॉड का। तो जानते हैं कंटिन्यूअस सिस्टम का सेंटर ऑफ मास कैसे निकालते हो ना, क्या कि हाँ क्या निकाले बेटा, X D M, X D M upon D M, X D M upon D M. हाँ बेटा, तो पीछे प्रूफ है सेंटर ऑफ मास में, फिर क्या प्रूफ कर बेटा, इसको याद होना चाहिए आपको रिजल्ट, ठीक है बेटा। नहीं है जिसको नहीं मालूम है बेटा पीछे जाकर पढ़ लो, सेंटर ऑफ मास में प्रूफ है। तो देखो तो लेमडा बराबर है ना बेटा, तो यहाँ पर सेंटर ऑफ मास का रिजल्ट जल्दी बोले कितना आया था, टू बाई थ्री एल आया था। एल क्या था, टोटल। हाँ इसे याद रहना चाहिए रिजल्ट बेटा। तो एल क्या था बेटा, टोटल, तो टू बाई थ्री एल आया था इसका रिजल्ट। इस क्वेश्चन का रिजल्ट आता है टू बाई थ्री एल। अब ये यदि आपको याद है बेटा, और याद रखना ही है क्योंकि सब कुछ कैसे देख रहे हैं, कैसे टेक्निकल क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आपको याद रखना ही पड़ेगा। तो सेंटर ऑफ मास पर, सेंटर ऑफ मास बराबर क्या हुआ, टू बाई थ्री एल। यदि ये पता होता बेटा कि टू बाई थ्री एल हाइट पर सेंटर ऑफ मास, इसका मतलब होगा ओरिजिन यहाँ मान लिया, तो देखो बेटा ओरिजिन से टू बाई थ्री एल पर है, यानी कि रॉड को हम वर्टिकल करेंगे, ज़्यादा रॉड हॉरिजॉन्टल है तो टू बाई थ्री एल पर है। यदि हम रॉड को वर्टिकल करेंगे तो सेंटर ऑफ मास के पोजीशन में कोई परिवर्तन तो होना नहीं है, तो वहीं पर रहेगा, वह तो वहीं पर है। तो एच बराबर कितना हो गया, एच बराबर हुआ बेटा two by three L, means two by three और एल का मान दिया है नाइन, नाइन थ्री से कट गया three six metre. Okay fantastic, means कि this height is the six metre आ गया। अब पोटेंशियल एनर्जी का मान बताना था, very fantastic. Potential energy equal to M, this is the total mass, G G into H, H is the six. अब टोटल मास दिया था, टोटल मास दिया था एम, तो एम कहाँ पर है बेटा, total mass, total mass, total mass कुछ दिया है बेटा, हाँ देखो टोटल मास दिया था फिफ्टीन, तो फिफ्टीन के जी इंटू जी टेन इंटू, हाँ इंटू क्या होगा बेटा, इंटू सिक्स, तो फिफ्टीन इंटू सिक्स क्या हो जाएगा, आ, चलो बेटा तो ये हो जाएगा, आ, ये पंद्रह गुणे छः नब्बे, नाइन्टी हो जाएगा ना, हाँ नाइन्टी हो जाएगा, और into ten means nine hundred joules, nine hundred joule is the potential energy of the rod. Okay fantastic, चलो बेटा क्लियर हो गए, क्या पढ़ रहे हो, p100 physics.
हमेशा क्वेश्चन में ध्यान देना बेटा, हमेशा सेंटर ऑफ मास कहाँ पर है उस पर डिपेंड करेगा, हमेशा सेंटर ऑफ मास कहाँ पर है उस पर डिपेंड करेगा, याद रहे। आ जाओ और आगे, हाँ अगला पॉइंट नेक्स्ट। चलो बेटा, जैसे मान लीजिए, हाँ अगला क्वेश्चन, यह एक रॉड है, इसका मास बेटा, इसका मास है फोर के जी, ठीक, हाँ केवल बहुत सिंपल क्वेश्चन है। मास इसका फोर के जी बेटा, और लेंथ है एट मीटर, पूरी लंबाई है आठ मीटर, एट मीटर लेंथ है, मास इसका फोर के जी है। और यह रॉड, ध्यान देना बेटा, यह रॉड अपने आप ही, ये स्लाइडिंग यहाँ नहीं हो रही है, अपने आप ही यह रॉड ना गिर गया आंधी से, या इलेक्ट्रिक पोल है मान लो बेटा, ये गिर गया ना, ऐसे गिर गया। सेंटर ऑफ मास किस वेलोसिटी से टकराएगा ग्राउंड पर? तो velocity by which centre of mass strike on the, on the ground. Centre of mass किस वेलोसिटी से ग्राउंड पर टकराएगा? जल्दी मारिए आंसर। हाँ बेटा, और, अ, लेंथ एट मीटर दिया है, हाँ ठीक है, फैंटास्टिक। चार मीटर, मास इसका फोर के जी, मास है फोर के जी, अचानक विदाउट स्लाइडिंग, मतलब ये इधर उधर सरक नहीं रहा, विदाउट स्लाइडिंग, ये स्लाइडिंग नहीं हो रही है, और ये मास, आ, ये रॉड क्या हो रहा है बेटा, यहाँ विदाउट स्लाइडिंग गिर रहा है, नहीं रो-, प्योर रोटेशनल मोशन हो रहा है, गिर रहा है। तो अभी रोटेशन का पॉइंट नहीं ले रहा हूँ यहाँ पे, हाँ ये फिर रोटेशन में भी आएगा बेटा। तो वहाँ पर एंगुलर वेलोसिटी वगैरह निकाला जाता है वहाँ पर ना, हाँ एंगुलर वेलोसिटी वो तो हम लोग अभी आगे पढ़ेंगे बेटा रोटेशन में। यहाँ पर law of the conservation of energy का सवाल है, मारो जल्दी निशान, आंसर मारिए, आंसर मारो बेटा फटाफट।
हो गया बेटा? हाँ चलो आंसर मिलाएंगे आप, आ जाइए बेटा। जानते हो सेंटर ऑफ मास, आपको पूरा रॉड नहीं देखना है, आपको केवल देखना सेंटर ऑफ मास कहाँ पर है। तो स-, देखो बस सेंटर ऑफ मास कहाँ पर, 8 मीटर है, रॉड होमोजीनियस और यूनिफॉर्म, इसका मतलब सेंटर ऑफ मास ठीक बीच में होगा, यहाँ पर होगा। तो इस रॉड, इस, इस रॉड की पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो गई, इसका मतलब ये हुआ बेटा कि पोटेंशियल एनर्जी बराबर होती है, जानते ही हो एम जी एच होती है ना, एम टोटल मास, जी जी जानते हो, H height of the centre of mass लेना होता बेटा, तो ग्राउंड से हाइट ले लिया इसका कितना है, 8 मीटर पूरा है तो 4 मीटर होगा, 4 मीटर होगा। तो पोटेंशियल एनर्जी कितनी है रॉड के पास, M four G ten H four, okay. Mass था 4, हाइट भी 4, तो सोलह दस एक सौ साठ, one sixty joule is the total energy of the this rod. And now it start falling. तो जब ये जा करके गिरेगा बेटा, तो हमको बताना है वेलोसिटी पूरे रॉड की नहीं, हमको बताना सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी क्या होगी। तो सेंटर ऑफ मास की पहले एनर्जी थी बेटा, इस पॉइंट की एनर्जी थी सेंटर ऑफ मास की 160 जूल, एनर्जी तो वही रहनी है, 160 जूल ही से पास एनर्जी रहनी है बेटा। अब जब जा करके ग्राउंड पर टच करेगा तो पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी, टोटल एनर्जी काइनेटिक होगी। किस वेलोसिटी से टकराया, we velocity से। इसका मतलब ये हुआ बेटा कि kinetic energy 100% of energy kinetic change हो जानी है, तो half M V square, okay. अब जरा देखना बेटा, हाफ एम वी स्क्वायर बराबर 160 जूल, 160 जूल, तो एम वैल्यू रख दिया जाए, हाफ एम का मान है 4, we square बराबर 160 जूल हो गया बेटा। 2 से काट दो इसको, 2 हो गया, देखो बेटा 2 से हो गया, 2 हो गया, 2 उधर गया तो 80 हो गया, तो वी स्क्वायर बराबर 80 हो गया बेटा। ध्यान दे दीजिए, 2 से ये 2 कट गया, ये 2 हुआ, 2 उधर गया, 160 बटा 2 यानी 80 हो गया। तो आंसर कितना है फाइनल, we बराबर अंडर रूट एट्टी, अस्सी, अस्सी मतलब सोलह गुणे पाँच, तो सिक्सटीन का 4, तो वी बराबर 4 रूट क्या 5 metre per second. This is the fantastic answer. यानी कि यह रॉड इस, इसका सेंटर ऑफ मास किस वेलोसिटी से टकराएगा। तो अभी सेंटर ऑफ मास की बात हो रही है, यही सवाल फिर आएगा रोटेशन में, तो वहाँ एंगुलर वेलोसिटी पूछेंगे कि यह बिंदु किस वेलोसिटी से टकराएगा। तो बेटा यह पूछेंगे हम वहाँ पर, हाँ कहाँ पर, रोटेशन में, यहाँ पर पूछेंगे कि यह किस वेलोसिटी से टकराएगा, इसकी एंगुलर वेलोसिटी क्या होगी बेटा, हाँ वहाँ पूछेंगे हम आपसे।
चलो तो फिलहाल अभी यहाँ नहीं, तो देखो तो यहाँ अभी सेंटर ऑफ मास और वर्क एनर्जी का पढ़ रहे बेटा। तो देखो तो ये तो this is the answer is so much v equal to five four root five metre per second, that is the linear velocity of the centre of mass. आ जाओ अगला क्वेश्चन। हाँ नेक्स्ट मीन्स यहाँ पर मैं आपको सिखा रहा हूँ कि जो हाइट ली जाती है एम जी एच, जब आप पोटेंशियल एनर्जी निकालते हैं बेटा तो जो हाइट ली जाती है वो कैसे ली जाती है, कहाँ से नापी जाती है वो हाइट ना, और law of conservation of energy क्या होती है। चलो अगला क्वेश्चन नेक्स्ट। हाँ आ जाओ, बहुत ही सिंपल Physics, धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप हम लोग जीरो से स्टार्ट करते हैं कि पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, वर्क क्या होता है, वर्क किसे कहते हैं बेटा। और अब आप धीरे धीरे numerical लगा रहे हैं हायर लेवल के। आपका लेवल कब ना, आपका लेवल, आपका स्टैंडर्ड कब आपका आईआईटी एडवांस के क्वेश्चन को देखते ही मार देंगे, पता ही नहीं चलेगा आपको ना बेटा। तो NEET, IIT mains, IIT advance, TGT, PGT, cuet ना, जो एग्जाम सेंट्रल यूनिवर्सिटी में बेटा एडमिशन के लिए होना है ना, तो ये सब ये चैप्टर यही रहेगा, चैप्टर यही रहते हैं, क्वेश्चन यही रहते हैं। जब आपका कंसेप्ट क्लियर होता है तो Physics Physics होती है, चाहे कहीं पूछी जाए। क्लास सिक्स में थे तब भी work Power Energy था, क्लास नाइन्थ में आए तो वहाँ भी था, अब हायर स्टडी कंपटीशन देने जा रहे हैं वहाँ पर भी अंतर क्या होता है, उसी स्टैंडर्ड का होता है, चैप्टर तो वही रहता है, था ना। हाई स्कूल में याद होगा मैग्नेटिज्म वहाँ भी था, हाँ, वहाँ स्ट्रेट लाइन मोशन वहाँ भी था, ग्राफ वहाँ भी था, स्पीड वहाँ भी थी, वेलोसिटी वहाँ भी थी, वही बात यहाँ भी है। वहाँ पर भी फ्रिक्शन था, यहाँ भी फ्रिक्शन है, वहाँ पर भी न्यूटन्स लॉ मोशन था, ले, ले, लेकिन अंतर डिफरेंस किसका बेटा, स्टैंडर्ड का डिफरेंस है। ओके चलो हाँ, तो हम अब लेने जाए बेटा क्वेश्चन आ जाओ, कम ऑन द पॉइंट। यहाँ पर एक ब्लॉक रखा है, एक ब्लॉक है फोर के जी का, और ये ब्लॉक ना फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड से जा रहा है, और यहाँ पर एक दूसरे ब्लॉक के साथ जो कि ना बेटा, जो कि दो के जी का है और रेस्ट में है, के साथ इसका कोलिजन हो जाता है, जाकर के कोलिजन हो रहा है। और कोलिजन कैसा हो रहा है, let let collision is perfectly inelastic, let collision is perfectly inelastic, what is, what is change in the kinetic energy of क्या, फोर के जी मास। तो चार के जी का मास जो बेटा उसे पोटेंशियल एनर्जी में कितने का परिवर्तन हुआ? मारिए आंसर निशान फटाफट। हाँ, बहुत ही सिंपल आसान सवाल है बेटा ये सब बस। हाँ, अब इसी पर पहले यह, यह तब इसके बाद फिर इसी पर और अगला advance numerical step by step zero से समझने की कोशिश हमेशा। हो गया, मैं करूं? चलो बेटा मैं करूं, आ जाओ। ओके, वहीं पर रोकिए, हाँ बस वहीं पर रोकिए वीडियो को और रोक करके तो सॉल्व करिए, फिर आंसर मिलाइए। चलिए आ जाइए। चलो बेटा, जानते हो कि परफेक्टली इन इलास्टिक कोलिजन में क्या होता है, ये आपको पता है, है? क्या होता है? Both body stuck, stuck together, दोनों वस्तुएं आपस में क्या होती हैं, चिपक जाते हैं, स्टक टुगेदर, दोनों वस्तुएं आपस में चिपक जाती हैं बेटा। इसका मतलब यह हुआ कि जब ये जा करके यहाँ टकराएगा ना तो जाके चिपक जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ बेटा कि पहले इनिशियल, अच्छा जानते हो कि कोलिजन चाहे परफेक्टली इन इलास्टिक हो, चाहे इलास्टिक हो, या चाहे क्या, चाहे परफेक्टली इलास्टिक हो, चाहे परफेक्टली इन इलास्टिक हो, या चाहे इन इलास्टिक हो, यानी कि सेमी इलास्टिक हो, तो तीनों ही कंडीशन में दो बातें हमेशा कंजर्व होती हैं। क्या क्या? लीनियर मोमेंटम और टोटल एनर्जी, ये दो चीज़ें हमेशा कंजर्व होती है। जबकि काइनेटिक एनर्जी केवल और केवल परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन में ही कंजर्व होती है। तो क्या हुआ, P I initial linear momentum कितना था? तो इनिशियल लीनियर मोमेंटम देखो इसके पास तो इनिशियल लीनियर मोमेंटम है क्योंकि इस पास वेलोसिटी है, लेकिन ये तो रेस्ट में है, तो इसके पास लीनियर मोमेंटम जीरो है। तो इसका कितना हुआ, M V four into five plus zero, इसका जीरो है, तो पी आई बराबर कितना हुआ, फाइव, फोर इंटू फाइव यानी कि ट्वेंटी किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। हाँ बेटा, तो ये पी आई था। अच्छा, अब जानते हो कि जब law of conservation of linear momentum के अकॉर्डिंग ना, यानी कि जब किसी भी टाइप का कोलिजन हो, किसी भी टाइप का कोलिजन हो, और जानते हैं कि लीनियर मोमेंटम हमेशा कंजर्व रहता है, तो क्या हुआ बेटा कि पी फाइनल भी हर हाल में कितना होना है, ट्वेंटी क्या, हाँ yes twenty kilogram metre per second ही होना है।
होना है, तो इनिशियल बराबर फाइनल है ना बेटा, ये होना है, श्योर होना है, पी एफ बराबर इतना ही होना है। लेकिन हमारा पी एफ है कितना, तो देख रहे हो कि चूंकि क्या करेंगे बॉडी ना आफ्टर कोलिजन क्या हो रहा है बेटा, बॉडी स्टक टुगेदर, तो after collision P final actually है कितना है एक्चुअली, तो पी फाइनल में हुआ बेटा कि मास ना M one plus M two into V dash, V dash निकालना है हमको, तो पी फाइनल बराबर M one plus M two यानी कि फोर प्लस टू और क्या we dash पता नहीं है, तो पी फाइनल बराबर कितना हुआ फोर प्लस टू यानी कि सिक्स we dash आ जाइए। अब जरा देखना बेटा, तो आया कितना, पी फाइनल बराबर आया six V dash, okay fantastic. अब जरा देखना बेटा, हमको we dash चाहिए, यानी कि आफ्टर द कोलिजन जब ये मास आया यहाँ पर कोलिजन किया, कोलिजन कर करके ना ये फोर के जी वाला चिपक गया इसके साथ, दोनों एक हो गए, तो जब एक हो जाएगा तो we dash velocity से आगे बढ़ा, law of conservation of linear momentum को फॉलो करने के लिए आगे ही बढ़ाना है उसको, तो आगे बढ़ा, तो जब आगे बढ़ा ध्यान दीजिएगा बेटा, अब पी एफ बराबर सिक्स we dash आ रहा है, और यहाँ पी एफ बराबर ट्वेंटी है, मीन्स कि दोनों चीज़ें आपस में बराबर हैं, बराबर ही होनी है ना बेटा। ये थर्ड इक्वेशन बराबर कर दो, सिक्स we dash बराबर कितना ट्वेंटी, तो we dash बराबर कितना हो बेटा twenty by six means ten by ten by three क्या metre per second, ten by three metre per second. यानी कि अब यह कोलिजन के बाद में, कोलिजन के बाद में या कंबाइंड वे में, कोलिजन के बाद में कंबाइंड वे में संयुक्त रूप से वह कि-, किस वेलोसिटी से आगे बढ़ेगा, दस बटा तीन मीटर पर सेकंड से। तब क्या होगा, तब क्या होगा बेटा, तो अब इसके बाद में तब फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, तो काइनेटिक एनर्जी फाइनल बराबर कितनी हुई, half M one plus M two V dash का स्क्वायर हो जाएगी, क्योंकि अब दोनों एक साथ मूव कर रहे हैं। तो वैल्यू इसकी आ चुकी थी half into M one plus M two का मान कितना है बेटा सिक्स, देखिए four plus two six, six और we dash का मान आ चुका है दस बटा तीन, तो टेन बाई थ्री का होल स्क्वायर, तो ये हो गया three into hundred upon nine हुआ ना बेटा। हाँ देखो दो से तीन हो गया बेटा, और वह नाइन, और यहाँ है थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल हुआ, नाइन यानी कि हंड्रेड अपान थ्री जूल्स। तो अब उसकी एनर्जी हो गई hundred upon three joules, fantastic. अच्छा, और पहले एनर्जी कितनी थी, अब ज़रा ध्यान देना बेटा, तो kinetic energy before the collision कितना था, तो काइनेटिक एनर्जी इनिशियल कितना था बेटा, half, half M V square था, क्योंकि इसके पास तो था नहीं, वो तो दो के जी वाला रेस्ट में था।
तो कितना हुआ, तो काइनेटिक एनर्जी बराबर कितना बेटा, हाफ एम का मान फोर, फोर और वी कितना है फाइव, फाइव का होल स्क्वायर आया कितना, तो काइनेटिक एनर्जी बराबर बेटा आ गया कितना, तो दो से कट गया दो इंटू तो बेटा दो इंटू और फाइव का स्क्वायर कर दो पच्चीस, पच्चीस गुणे ट्वेंटी फाइव कर दो, हो गया बेटा, ध्यान ध्यान रखना, दो और पच्चीस यानी कि काइनेटिक एनर्जी बराबर कितना हुआ, पच्चीस गुणे दो पचास जूल। चलिए कहाँ तक पहुँच गए, क्या पढ़ रहे, p100 physics. हाँ इसे कहते हैं बेटा Physics. हाँ ओके कमान, नोट करो जल्दी, हाँ जल्दी नोट करिए। पहला स्टेप, चलो बेटा पहला स्टेप मैं समझाते चल रहा, मिटाते चल रहा बेटा। पहला स्टेप इनिशियल लीनियर momentum कितना था, पी आई बराबर, तो यह वस्तु तो रेस्ट में थी दो के जी की, एक ही मोशन में था चार के जी का पाँच मीटर पर सेकंड जा रहा था, तो पी आई बराबर M V four into five plus zero, zero किसका, दो के जी वाले का, तो पी आई बराबर कितना हो गया, ट्वेंटी किलोग्राम ना मीटर पर सेकेंड। तो ये हटा दे बेटा, इतना पी आई निकल गया ना। चलिए अब अगला पॉइंट देखना बेटा, हाँ क्वेश्चन हटा दे यहाँ से पहले, देखो बेटा अब आइए, तो पी आई का मान निकालिए बेटा, पी आई ट्वेंटी आ गया। चलो तो पी फाइनल को पक्का श्योर है कि पी फाइनल को ट्वेंटी ही होना है, क्यों, कोलिजन किसी भी प्रकार का हो, law of conservation of linear momentum exist करता है, फॉलो होता है, तो पी फाइनल को इतना ही होना होगा। अब हमने पी फाइनल निकाला यहाँ पे, देखो बेटा पी फाइनल बाबा क्या होता है, जब बॉडी जा करके चिपक गई तो दोनों M one plus M two एक हो गए, और अब वो किस वेलोसिटी से मूव करेगा, माना कि we dash, तो पी फाइनल बराबर कितना हुआ, M one plus M two into V dash, तो पी फाइनल बराबर कितना हुआ, four plus two into V dash, यानी कि फोर प्लस टू यानी सिक्स we dash हो गया बेटा, तो सिक्स we dash, okay हटा दिया जाए। चलिए अब क्या हुआ इसके बाद, अब देखिए तो पी फाइनल बराबर सिक्स we dash हो गया यहाँ पे, हो गया बेटा, दोनों पी वी एफ है, मतलब कि फाइनल लीनियर momentum दोनों बराबर होंगे, सिक्स we dash बराबर ट्वेंटी, तो we dash बराबर twenty by six, twenty by six means ten by three, okay. तो जब टेन बाई थ्री इसकी वेलोसिटी आ गई बेटा, तो इसकी काइनेटिक एनर्जी निकाल दिया, काइनेटिक एनर्जी फाइनल बराबर कितना हुआ, half M one plus दोनों मास सब एक हो गए हैं, M one plus M two V dash का स्क्वायर कर दिया बेटा, कर दिया। अब जा देखो क्या हुआ, हाँ, अब सॉल्व कर दिया इसको, तो half M one percent to six, V dash हमारा है टेन बाई थ्री, तो हाफ थ्री हो गया बेटा, यहाँ पे दो तीन हो गया, और यहाँ पे hundred by nine, hundred by nine, ये थ्री हुआ, हंड्रेड बाई थ्री जूल। तो हंड्रेड बाई थ्री जूल ये काइनेटिक एनर्जी था फाइनल। अब इनिशियल काइनेटिक एनर्जी पे गए, काइनेटिक एनर्जी इनिशियल के लिए हाफ एम वी स्क्वायर, यानी कि एक ही मोशन में था, तो हाफ एम फोर हो गया, वी फाइव है, तो टू देखो बेटा यहाँ पे दो से कट गया, ये दो आया, और पाँच का स्क्वायर किया पच्चीस हुआ, पच्चीस गुणे दो बार पचास जूल इनिशियल काइनेटिक एनर्जी थी। तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी थी हंड्रेड बाई थ्री और इनिशियल काइनेटिक एनर्जी थी कितना, फिफ्टी जूल। अब ये कितना हो गया बेटा फाइनल, तो काइनेटिक एनर्जी इनिशियल बराबर थी फिफ्टी जूल था ना इनिशियल काइनेटिक। फिर से देखो बेटा, थोड़ा और इधर कर दें देखना, तो काइनेटिक एनर्जी इनिशियल था फिफ्टी जूल और काइनेटिक एनर्जी फाइनल है बेटा सौ बटा तीन यानी thirty three point three joule. तो क्या हुआ, एनर्जी लॉस हुई है ना, हाँ लॉस हुई है कि गेन हुई है, लॉस हुई है भाई, फाइनल कम हो गया है, तो फाइनल कम है इसमें तो एनर्जी का लॉस हुआ, और कितना लॉस हुआ, तो डेल्टा काइनेटिक एनर्जी लॉस यानी कि लॉस हुई है, कितनी लॉस हुई है, fifty minus thirty three point three, तो फिफ्टीन पचास में तो, थर्टी थ्री निकाला बेटा तो सेवनटीन हो गया, एंड सिक्सटीन पॉइंट सेवन, तो sixteen point seven joules. Okay, this is the loss of the energy, fantastic. तो क्या पढ़ रहे था, P hundred physics. Okay, this is the process. तो कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हाँ याद रहे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछता है। आ जाओ, ऐसे ही मिलता जुलता क्वेश्चन बार बार पूछता बेटा। हाँ अगला क्वेश्चन ऐसा ही है बेटा, इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन। हाँ बेटा, आप, आप अपने अंदर क्षमता डेवलप आपको करना है बेटा, क्वेश्चन का आंसर नहीं इम्पोर्टेंट है, कंसेप्ट कंस, हाँ मैं कहाँ कैसे क्या लगा रहा हूँ, कहाँ लॉ कंजर्वेशन लगा रहा हूँ, law conservation of linear momentum कहाँ लगा रहा हूँ, कहाँ काइनेटिक एनर्जी लगा रहा हूँ, लॉस कैसे निकाल रहा हूँ ना, potentialenergy कैसे निकाल रहा हूँ, सेंटर ऑफ मास की हाइट कैसे ले रहा हूँ, इस पर फोकस करना है। गुणा भाग तो दो में चार का गुणा तो आप जानते ही बेटा, कक्षा छः का बच्चा भी कर लेता है, है कि नहीं। आ कंसेप्ट करना क्या पहले ये जरूरी है Physics में, बाकी तो गुणा भाग होता है छोटा छोटा, तो उस पर ध्यान दीजिएगा ना बेटा, फोकस अपना कंसेप्ट तैयार करने की जरूरत है। चल बेटा और आ जाओ, अगला क्वेश्चन है।
हाँ बेटा अगला क्वेश्चन। हाँ बेटा चलो, एक सिंपल पेंडुलम रखा हुआ बेटा, तो सिंपल पेंडुलम की जैसा एक यहाँ मास रखा हुआ है और यहाँ पर ये फिक्स है और ये दो मीटर ना बेटा, ये दो मीटर की डिस्टेंस है, ये दो मीटर की डिस्टेंस है, यानी कि रस्सी की लंबाई जो लेंथ है बेटा एल, एल वो दो मीटर है। और यहाँ पर एक मास बेटा स्मॉल एम वन के जी का है और ठीक इसके नीचे ना यहाँ पर बेटा एक दूसरा मास रखा हुआ है। हाँ यहाँ कुछ भी नहीं है, रस्सी तो यहाँ है नहीं। टेबल पर यहाँ एक मास रखा बेटा, यहाँ एक टेबल है, इस टेबल पे मास रखा हुआ है। जब ये मास ऐसे आएगा बेटा तो आकर के यहाँ कोलिजन हो रहा है इसका, तो let, let collision is, let collision is perfectly, perfectly inelastic, let collision is perfectly inelastic, what is, what is angle made by, what is angle made by string, string with vertical, with vertical, yes, string means देखो ना ये आ रहा है, यहाँ से आया, यहाँ कोलिजन हुआ, परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन हो रहा है और ये मास है थ्री के जी, हाँ बेटा ये मास है थ्री के जी, तो परफेक्टली, परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन हो रहा है बेटा। तो अब कोलिजन के बाद में वह मास इसको लेकर के आगे बढ़ जाएगा, आगे जब बढ़ेगा तब रस्सी उस समय कह रहा है कि मान लीजिए कि र-, यहाँ पर आ गया, तो यह एंगल पूछ रहा है थीटा, वर्टिकल से एंगल पूछ रहा है बेटा ना, तो वर्टिकल से कितना एंगल बनाएगा, ठीक, हाँ ये वाला एंगल पूछ रहा है बेटा। मान लो कि यहाँ पर आ गया होगा, फिर लेकर के उसको दोनों कंबाइंड वे में, तब ये एंगल बताना है। यस ट्राई टू डू, हाँ जल्दी करिए, हाँ बेटा मज़ा आ जाएगा ना। यही है आपका स्टैंडर्ड पढ़ाई का बेटा, p100 physics का यही स्टैंडर्ड है ना बेटा। हम लोग जीरो से स्टार्ट करते हैं और जाते हैं कहाँ पर, टॉप लेवल पर। तो अभी तो बहुत सारे न्यूमेरिकल्स बेटा, बहुत ही न्यूमेरिकल्स है ना, बहुत numerical है। अभी कोई भी चैप्टर अभी हम लोगों का नहीं कंप्लीट है, अभी सभी में एक numerical हमको, हम लोगों को करने हैं बेटा। हाँ अभी वैसे तो हम लोग की पूरी थ्योरी पढ़ चुके हैं, अब जैसे हमारे सेंटर ऑफ मास है तो पूरी थ्योरी बता दिया हूँ, पूरी वेलोसिटी, उसका एक्सेलरेशन, कट करने का दे, दे, देखे हो ना, बहुत ही गजब का फार्मूला बनाया हूँ बेटा, अभी आपको दिया हूँ, सुपर ट्रिक दिया हूँ ना, देखते ही आंसर मार देने का। बड़े बड़े क्वेश्चन को जो एक पेज में सॉल्व होते हैं, जो बड़े बड़े टीचर्स हो रहे हैं बेटा, सब लोग ना आ, किताबों में और आ, लोग लोग इन द सेंस कि पूरा इंडिया में ना है बड़े बड़े जो क्वेश्चन सॉल्व होते हैं एक एक पेज में, हम लोग क्या करते हैं p100 physics. p100 physics का मतलब ये होता है hundred times better than other. p100 physics यानी कि hundred times better than other ना बेटा, नाम ही इसका है हंड्रेड टाइम्स बेटर देन अदर, तो या hundred times best than other <laughs> okay ना बेटा। तो चलो फिलहाल तो हम लोग क्या करते हैं बेटा, तो हम लोग कोशिश से होती है कि ऐसा कोई फार्मूला बताऊंगा आपको, डिटेल तो समझाऊँ ही, डिटेल तो पूरा डिटेल पूरा हम बताएं आपको, लेकिन वो फिर उसके बाद में एक ऐसा कोई ला दे दें, ऐसा कोई फार्मूला दे दे बेटा कि जो देखते ही आंसर मार दो फटाफट। जैसे हाँ हाँ चलो भी लेता हूँ कैसे, जैसे सेंटर ऑफ मास ना, हाँ सेंटर ऑफ मास में कट करते हो तो आप फार्मूला फार्मूला बताए होंगे, कौन सा याद आ रहा है, minus R by N square plus N. हाँ कितना शिफ्ट होता है सेंटर ऑफ मास, तो डेल्टा एक्स सी एम बराबर क्या बेटा, minus R upon N square plus N. Okay, this is the fantastic formula, ना भूतो ना भविष्यत, ना कभी कोई ऐसा बनाएगा बेटा, ना कभी बना है कभी। तो ये केवल स्पेशली केवल आपके लिए p100 physics के स्टूडेंट के लिए है। लेकिन जानते हो अब तो जब चूँकि जब यूट्यूब पर आ गया तो अब सब लोग जान जाएंगे बेटा, तो फिलहाल चलो कोई बात नहीं। <laughs> हाँ तो डेल्टा एक्स सी एम बराबर क्या होता है, minus R by so much. यह तो मतलब क्या हुआ बेटा कि जैसे मान लो कि यदि यह कोई डिस्क है ना बेटा, और यहाँ से हम कट करके निकालें ना, कितना पार्ट, कितना पार्ट निकाला बेटा, हाँ जल्दी बोलो, आर बाई टेन। हाँ आर बाई टेन पार्ट हम कट करके निकाल दिए। तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि सेंटर ऑफ मास कितना शिफ्ट करेगा, किधर करेगा। तो देखो बेटा पहले ही माइनस लगाया हूँ, डोंट बी कंफ्यूज, यानी कि जिधर से कट करके निकालेंगे ना बेटा, इतना कट करके निकाल दीजिए, रिमूव ना बेटा, ये रिमूव कर दिए इतना, तो सेंटर ऑफ मास पहले ओरिजिन पे था, सेंटर पे, अब इधर शिफ्ट हुआ, इसलिए माइनस लगा हुआ है। लेकिन फिलहाल आपका आंसर कितना है बेटा, तो एक्स सी एम बराबर क्या होता है, आर बाई एन स्क्वायर, दस का स्क्वायर, हाँ टेन का स्क्वायर, एन, देखो बेटा एन, एन मीन्स जो भी यहाँ कट करते बेटा वही एन है, यही एन है, क्या है, तो यहाँ पर दो हो सकता है तो एन बराबर दो कर देंगे, चार भी हो सकता है एन बराबर फोर कर देंगे, फाइव हो सकता है एन बराबर फाइव कर देंगे, सिक्स रहेगा तो एन बराबर सिक्स कर देंगे बेटा। तो अब देखो दस है ना, तो दस का स्क्वायर सौ और प्लस दस यानी कितना, minus R upon one hundred ten, this is the answer. बस देख रहे हैं बेटा। अब जबकि यह क्वेश्चन सॉल्व करना बेटा एक पेज के नीचे सॉल्व नहीं होना है। फार्मूला क्या है वो भी किया हूँ, बड़े में भी हम लोग सॉल्व किए हैं पूरा ये क्वेश्चन बड़े में भी सॉल्व किए हैं हम लोग ना। हाँ पीछे बेटा सब जब अच्छी तरह से पढ़ डालना, सब कुछ छोड़ना मत।
तो वहाँ पर तो कैसे किए हैं हम लोग, डेल्टा एक्स सी एम बराबर M one X one minus M two X two upon M one minus M two. तो जो मेन फार्मूला, लेकिन उतना टाइम हमारा लगेगा, हम एग्जाम देने जा रहे हैं, देखते ही हमको आंसर मारना है, हमको तो ये चाहिए ना। तो हम तो आपको वो भी बताए हैं, ये भी बताए हैं, लेकिन आपको एग्जाम में समझने के लिए दोनों जरू-, जरूरी है। एग्जाम हॉल में केवल इसको यूज करेंगे, उसको नहीं। हाँ ओके, फिलहाल अभी तो हम लोग दूसरे टॉपिक पे हैं बेटा। तो यहाँ क्या चल रहा है अभी हम लोग का, ये तो पीछे हम लोग पढ़ चुके हैं ना। हाँ, किसी का छूटा होगा तो वह यहाँ रिवाइज कर लिया, इसी बहाने रिवाइज कर लिया, हो गया उसका। चलो बेटा, हाँ आ जाओ। तो फिलहाल यहाँ पे आंसर क्या बेटा, तो यह technical question, most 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 important question. आ जाइए, मैं अब सॉल्व कर रहा हूँ इसको, आप अपना आंसर मिलाइए। चले चलो आ जाओ। तो यहाँ पर आप इसको सॉल्व करने के लिए this is the most important question करेंगे क्या, तो देख लो बेटा, इसके पास ना यहाँ से इसको छोड़ दिया जा रहा है, यहाँ से छोड़ दिया, इसके पास जो एनर्जी है, इसके पास जो प्रेजेंट टाइम में एनर्जी बेटा वो कितनी है, और जब ये यहाँ पर पहुँचेगा just before the collision what will be the energy. तो ये जो दिया हुआ बेटा ये दो मीटर है, ये दो मीटर है, तो रस्सी की लंबाई ये दो मीटर है। इसका मतलब ये हुआ कि अभी दो मीटर पर ही होगा ना, तभी आकर के कोलिजन हो रहा है बेटा, यानी कि यहाँ पर भी लंबाई तो दो ही मीटर है, ठीक, आके तभी कोलिजन हुआ होगा, ठीक, ओके, ये दो मीटर बेटा। अब जरा देखना, तो पोटेंशियल एनर्जी में जितना लॉस होगा, ध्यान दीजिएगा बेटा, पोटेंशियल एनर्जी यानी कि देखो बेटा यहाँ पर हाइट कम हो रही है ना, हाइट आकर ये, ये रेफरेंस लेवल मान लो इसको, ये रेफरेंस लेवल मान ले बेटा, तो जब रेफरेंस पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे जीरो हो जानी है तो टोटल एनर्जी क्या बन जानी है, अभी इसके पास कौन सी एनर्जी है, अभी इसके पास पोटेंशियल एनर्जी है। पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, वह एनर्जी जो किसी वस्तु के स्थान के कारण होती है, जो किसी वस्तु के पोजीशन के कारण होती है वस्तु के अंदर, उसे पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। और जो किसी वस्तु के मोशन के कारण हो रही है बेटा, उसको गतिज ऊर्जा कहते हैं, उसको काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। Means the energy which is caused by the motion of the motion of the body, that is known as the kinetic energy, and the energy which is caused by the position of the body, that is known as the potential energy. अब पोटेंशियल एनर्जी डिफरेंट टाइप की होगी ना, केमिकल पोटेंशियल एनर्जी, जैसे बैटरी के अंदर जो एनर्जी होती है बेटा वो भी पोटेंशियल एनर्जी होती है, तो केमिकल पोटेंशियल एनर्जी है ना। Electric potential energy, work done by the electrostatic force that is stored in the form of the potential energy also. This is the gravitational potential energy, तो ये ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है। तो यानी कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप की होती है बेटा, ओके। जबकि काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, वह एक ही टाइप की होती है, क्योंकि motion, motion means motion, that is only one type.
तो potential energy is how much, that is M G H. तो M, M mass of the body is 1 K G, तो 1 into 10 into H means 2, therefore the potential energy will be how much, potential energy equal to 20 joules. तो प्रेजेंट टाइम में potential energy कितनी है बेटा, M G H, H is the 2 metre, क्योंकि रस्सी की लंबाई 2 मीटर बेटा, तो 2 मीटर, ओके। तो ग्राउंड से कितनी ऊंचाई पर है, 2 मीटर पर। अब ओके चलो बेटा, जब यहाँ पे आया तो यह potential energy 100% kinetic energy में चेंज हो जानी है। तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई देखो, तो हाफ एम वी स्क्वायर, यानी कि just before the collision, just before the collision what was the energy, that is half M V square था ना बेटा, हाफ एम वी स्क्वायर। तो just before the collision what was the velocity, तो just before the collision what is the velocity, तो that is half M V square, means कि हाफ एम, एम मीन्स कितना बेटा 1, तो 1 into V square, V square बराबर कितना बेटा 20 जूल हो गया ना। देखो तो वी स्क्वायर बराबर कितना हुआ, 2 से मल्टीप्लाई करो, वहाँ हो गया 40, वहाँ हो गया बेटा 40, तो वी बराबर कितना हुआ, तो वी बराबर देखो बेटा 40 है ना, तो 40 मीन्स क्या हुआ, चार गुणे दस यानी कि 2 रूट टेन मीटर पर सेकेंड। तो जस्ट बिफोर the collision ध्यान देना बेटा, अब एक बार फिर से देखो, अभी इसके पास पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, ग्राउंड से ऊंचाई पर है 2 मीटर पर, पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो गई M G H, M G H means दो गुणे दस यानी कि 20 जूल। अब यह जब यहाँ पर आ जाएगा तो just before the collision what was the velocity, just before the collision what was the velocity, just before collision half M V square, half M V square बराबर 20 जूल, तो देयरफॉर the we square बराबर कितना हो गया, वी स्क्वायर बराबर 40 जूल, वी बराबर 40 गुणे दस, आ, वी स्क्वायर बराबर ना बेटा, वी बराबर कितना हुआ अंडर रूट 40, तो अंडर 40 मीन्स कितना हुआ फोर इंटू टेन, और फोर का दो, ओके दिस द वेलोसिटी। तो जस्ट बिफोर द कॉलिजन, अब हम सवाल है बेटा कि just before the collision linear momentum कितना हुआ, तो just before collision linear momentum is how much, तो M, M V, M V means 1 into V means 2 root ten, that is the 2 root ten kilogram metre per second, ये लीनियर momentum हो गया। अब चलिए after collision what will happen, चलो बेटा अब कोलिजन के बाद क्या हुआ, तो कोलिजन के बाद में जानते हो कि M one plus M two V dash बराबर इनिशियल लीनियर momentum सामने है टू रूट टेन हुआ ना, क्या हो गया कि परफेक्टली इनइलास्टिक बोला है, तो जब ये आ करके यहाँ कोलिजन करेगा दोनों आपस में चिपक जाएंगे, तो 3 plus one V dash equal to two root ten हुआ। अब 3 1 4, 4 V dash equal to two root ten हुआ बेटा, तो वी डैश बराबर कितना हुआ two root ten upon four means one by two, तो वी डैश बराबर कितना हुआ रूट रूट टेन देना बेटा, root ten by two metre per second. Means कि कोलिजन के बाद में अब देखो ये मास आया, कोलाइड किया और इसमें चिपक गया, ये वन के जी वाला। अब ये दोनों किस वेलोसिटी से ऊपर जाएंगे, माना we dash ना बेटा, माना कि ये we velocity से ऊपर जाए, वी मान लिया जाए, we dash हमारा वहाँ पे है, वी मान लिया, माना कि we dash velocity से जाएंगे ऊपर, या नहीं नहीं we dash ही माने बेटा, हाँ वही निकाले हम लोग, we dash निकाले। तो माना कि ये वी, इस we dash velocity से ऊपर जाएगा, चिपक करके जाएगा, ध्यान देना बेटा, तो V dash is so much, इस वेलोसिटी से ऊपर जा रहा है। अब क्वेश्चन ये है कि कितना ऊपर गया, तो जो यहाँ अब जो काइनेटिक एनर्जी इससे पास है बेटा, अब वो फिर किस में बदल जाएगी, अब उल्टा होगा, potentialenergy आई काइनेटिक बनी, काइनेटिक बनी, वेलोसिटी निकाला, law of conservation linear momentum apply किया, और अब फिर यहाँ पर देखो काइनेटिक एनर्जी, अब फिर यह काइनेटिक एनर्जी किस में होने जा रही है, पोटेंशियल में। तो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई बेटा, फिर से काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई, तो अब kinetic energy half M V square again, तो हाफ एम, हाँ बेटा half M, M means four, अब थ्री और वन फोर हो गया है, तो four half M V square, V square means root ten by two, root ten by two का स्क्वायर बराबर कितना है बेटा। देखो अब जब ये जा रहा है यहाँ kinetic, after the collision what is the kinetic energy, तो दो से कैंसिल किया, दो आ गया इंटू, देख रहा बेटा ये दो हो गया इंटू, इसका स्क्वायर करो तो स्क्वायर करोगे तो सौ हो जाएगा ऊपर, तो टू इंटू हंड्रेड, ना ना ना, हाँ बेटा ध्यान देना फिर से, दो देखो दो इंटू हंड्रेड अपान कितना, अपान दो का चार, दो का चार हो गया बेटा। तो देखो दो से कैंसिल हुआ दो, यानी फिफ्टी जूल। अब इसे पास काइनेटिक एनर्जी बेटा, after collision the kinetic energy will be fifty joule, kinetic energy fifty joule है, हाइट कितनी हो जाएगी तो बेटा, तो अब इसकी हाइट कितनी हो जाएगी, कितना ऊपर जाएगा, तो एच बराबर जानते हो V square upon two G होता है ना, एच बराबर क्या होता है बेटा, V square by two G, तो एच बराबर ना, एच बराबर V square by two G ना, तो हम लोग क्या निकाले बेटा, एम जी एच कर दिया जाए ना, हाँ ना एम जी एच करना पड़ेगा बेटा। चलो बेटा, हाँ तो देखो बेटा, तो काइनेटिक एनर्जी हम लोग निकाले पचास जूल आई है ना, तो एम जी एच बराबर पचास जूल आ गया, हमको एच चाहिए, तो एच बराबर फिफ्टी अपान क्या एम, एम फोर हो गया है, इंटू क्या H, H means G, G means ten, zero से जीरो हटा दो बेटा, एच बराबर कितना हो गया फाइव बाई फोर, यानी कि one point two five metre.
तो 1.25 मीटर देखो बेटा, 1.25 मीटर ये ऊपर गया है। मीन्स अब ध्यान देना, देखना बेटा, ध्यान देना, ओके वेरी फैंटास्टिक। अब ये कितना है बेटा, देखो ये ऊपर गया है, ये इतना, ये इतना 1.25 मीटर आया। हम्म, देख लेना बेटा कैलकुलेशन वगैरह सारी चीज़ें, है ना। हाँ ठीक, सब सही तो चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं बेटा। हाँ चेक कर लेना कहीं इधर उधर तो नहीं है। हाँ बेटा चलो, तो 1.25 मीटर बेटा ऊपर गया, तो अब ये, ये हाइट कितनी बची, ये हाइट कितनी बची बेटा, तो जब ये पूरी ऊंचाई है 2 मीटर और ये ऊपर गया 1.25 मीटर, ये ब-, बचा 0.75 मीटर, ये हाइट बचा 0.75 मीटर। तो ये एंगल ये है, ये हाइट हमको पता चल गई बेटा, बेस है, और ये तो पता ही है ना, तो ये, ये तो पता ही है बेटा पूरी हाइट कितनी है, ये पूरी रस्सी की लंबाई तो हमको लोगों को मालूम ही है, है कि नहीं, पूरी लंबाई मालूम है हम लोगों को। हम्म, चलो बेटा एक बार फिर से देख लो, तो ध्यान दीजिएगा बेटा, ये मास यहाँ देखना, ये कंबाइंड मास, ये कंबाइंड मास कितना ऊपर गया, तो ये कंबाइंड मास गया बेटा, ये हाइट आई, ये वाली हाइट आई 1.25 मीटर ना, तो ये वाली हाइट आई, तो ये वाली हाइट, हाँ बेटा, तो ये वाली हाइट कितनी रही, ये वाली रही 0.75 मीटर। ओके, पूरी ये तो पता ही है। अब आया अगला पॉइंट, अब बताना था हम लोग को कॉस थीटा का मान, बस एक लाइन में आंसर बता दीजिए तुरंत। चलो बेटा, अब देखिए कॉस थीटा की वैल्यू यहाँ से निकल जाना है, तो कॉस, कॉस थीटा बराबर कितना है बेटा, this by this, this means 0.75 upon क्या, ये पूरा 2 है, 2 मीटर है ना बेटा, ये पूरा रस्सी की लंबाई तो 2 मीटर जो थी वही रस्सी की लंबाई में चेंजिंग हुआ नहीं, तो कॉस थीटा बराबर कितना हो जाए बेटा, इसको 200 कर दिया जाए, 75 सेंटीमीटर कर दिया जाए, इसको 200 कर दिया जाए, 25 गुणे 3 से 75 हुआ बेटा, अब 25 8, 25 गुणे 8 200, तो थीटा बराबर कितना हुआ, cos inverse three by eight. This is the fantastic answer. तो ऑप्शन में था थीटा बराबर cos inverse three by two, cos inverse three by eight, cos inverse three by five, ऐसे ही ऑप्शन थे बेटा। तो the answer is theta equal to cos inverse three by eight. This is the fantastic answer. हो गया।
हाँ, तो कंसेप्ट क्या है इसका, एक बार फिर से बेटा कैलकुलेशन वगैरह देख लेना बेटा, सब कुछ तो ठीक है फिलहाल। हाँ आ जाओ, अब देखते हैं बेटा इसका कंसेप्ट पे चलते हैं। क्या है, यह हॉरिजॉन्टल स्टेट में था पहले, पेंडुलम में पहले हॉरिजॉन्टल स्टेट में था। तो इसके पास जब ये हॉरिजॉन्टल स्टेट में था तो जो रस्सी की लंबाई हुई बेटा जमीन ग्राउंड पर से, वो रस्सी की लंबाई ही उसकी हाइट होगी, उतना ही ऊपर है वो। तो उसके पास शुरू में, शुरू में at t equal to zero block के पास क्या था, पोटेंशियल एनर्जी कितनी थी बेटा, एम जी एच थी पोटेंशियल एनर्जी। जब ये आ करके टकराया तो कोलिजन के ठीक पहले हमने निकाल दिया उसकी वेलोसिटी क्या थी। हाँ, कोई जरूरी नहीं है ऐसे करा, मतलब ये this is the best way of the solving. तो हमने पोटेंशियल एनर्जी निकाला, उसकी पोटेंशियल एनर्जी तो पा-, मालूम है कितना है। तो जब वो आएगा नीचे, कोई वस्तु ऐसी ऊंचाई पर है, आज जब वो ग्राउंड पर आएगी तो पूरी की पूरी उसकी पोटेंशियल एनर्जी किसमें चेंज हो जाएगी, काइनेटिक में, काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो जाएगी। तो काइनेटिक एनर्जी उतनी ही होगी जितनी पोटेंशियल एनर्जी थी ऊपर। तो हाफ एम we square बराबर एम जी एच, तो वी बराबर under root two G H. तो वी बराबर under root two G H से बेटा जब ये यहाँ पहुँचा तो इसकी वेलोसिटी निकाल दिए हम लोग, निकाल दिए, और परहैप्स उसकी वेलोसिटी हम लोग निकाले हुए हैं, तो आया था कुछ, आया था बेटा, चलो हो गया बेटा। अब किस वेलोसिटी से जाके टकराया, तो अब वहाँ पर law of the conservation linear momentum लगा दिए कि just before the collision what was the linear momentum and just after the collision what is the linear momentum, बराबर कर दिया। तो पहले वाले, पहले वाला यानी कोलिजन के पहले का पी आई और कोलिजन के बाद में दोनों चिपक गए हैं, stuck together. Why? Because the collision it is given in your question that collision is perfectly inelastic. अब दोनों both, both block stuck together चिपक गए। तो फिर क्या किया उसके बाद हम लोगों ने, अब इसके बाद अब देखा बेटा लॉ ऑफ कंजर्वेशन से कि ये किस वेलोसिटी से आगे बढ़ा, तो वो वेलोसिटी सामने है v dash root ten by two metre per second से आगे बढ़ा। तो अब इसका पूरा मास तो पता ही है, किस वेलोसिटी से आगे गया ये भी मालूम है। तो यह पूरी एनर्जी आफ्टर the collision निकाल दिया, आया half M V square. Half M V square किए हैं हम लोग अब बेटा, ये आया है पचास जूल, फिफ्टी जूल आया बेटा। अब ये जितनी एनर्जी होगी तब, तब तक ऊपर बढ़ता रहेगा, जाता रहेगा, जब तक कि वेलोसिटी जीरो नहीं हो जाएगी, यानी कि hundred percent kinetic energy potential energy में कन्वर्ट हो जाएगी। तो पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी बेटा, तो जब देखेंगे कि यह ना ना बेटा, जब पोटेंशियल में कन्वर्ट हो जाएगी, अब देखेंगे कि यह कितना ऊंचाई गया ना, ये हाइट कितनी थी, तो ये हाइट हम लोग निकाल दिए। तो ये हाइट आया है वन पॉइंट टू फाइव मीटर। तो वन पॉइंट टू फाइव मीटर ऊपर गया तो बचा कितना, जीरो पॉइंट सेवन फाइव मीटर। और जहाँ गया वहाँ से सीधा एक लाइन खींच दिया, ये लाइन, तो ये वन पॉइंट टू फाइव मीटर है, तो बचा कितना, जीरो पॉइंट सेवन फाइव मीटर। और ये रस्सी की लंबाई ये तो दो मीटर रहेगी रहेगी, रस्सी छोटी बड़ी होनी नहीं बेटा, ये तो उतनी ही रहेगी। तो zero point seven five upon two metre.
Zero point seven five upon two metre. तो देखो बेटा zero point seven five upon two metre, centimetre में बदल दिया, पचहत्तर बटा दो सौ हो गया, पच्चीस से काटा तीन हो गया, पच्चीस गुणे आठ दो सौ हो गया, थ्री बाई एट, थीटा बराबर cos inverse three by eight. This is a fantastic answer. Okay, अगला क्वेश्चन नेक्स्ट हो गया। चलिए और आगे आ जाओ बेटा, अगला क्वेश्चन। हाँ बेटा और आगे आ जाओ। चलिए अब थोड़ा सा दूसरे टाइप का क्वेश्चन बेटा। यहाँ पर एक वुडन प्लांक है, हाँ? This is a wooden plank of thickness T, इसकी मोटाई है टी। एक वेलोसिटी, एक बुलेट है बेटा, ये बुलेट मास एम है बुलेट का, you velocity से जा रहा था, इसका कोलिजन होता है, इसका स्ट्राइक करता है, कोलाइड करता है बेटा इसमें। Let, let bullet losses one twentieth velocity, let bullet losses one twentieth velocity, what is, okay, what is work done by plank on the bullet? Number first question. Number second, how many, how many such plank can be penetrated?
Okay, दो क्वेश्चन है यहाँ पर, try to do this question. चलो बेटा, यह एक प्लांक है जो फिक्स है ना, जो मूव नहीं करता है, हाँ कोलिजन से के कारण वो मूव नहीं करता बेटा, रेस्ट में रहता है हमेशा ना, हमेशा ये फिक्स है, फिक्स्ड। जब इस पे बुलेट मारी जाती है तो बुलेट, तो let bullet losses one twenty of the velocity. एक प्लांक है, एक सीट है, एक सीट है, तो जब बुलेट जाती है, टकराती है, तो अपना एक बटे बीसवां हिस्सा वेलोसिटी का लॉस कर देती है। तो कह रहा है कि what is the work done by plank on the bullet, तो बुलेट पर, बुलेट पर वर्क डन कितना हुआ। अब दूसरा कह रहा है कि how many such planks can be penetrated. और तीसरा भी एक क्वेश्चन और बन जाएगा बेटा कि how many such plank are required, are required to stop it, to stop the bullet, to stop the bullet. Okay, तो इस क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन है आपके। यह एक क्वेश्चन बेटा हमने लिया है, यहाँ तीन क्वेश्चन है, वन टू थ्री, और तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट, तीनों अलग अलग क्वेश्चन है, लेकिन हम लोग एक ही में जोड़ दिए उनको। हाँ चलिए, हम्म, मारो आंसर। हो गया बेटा। हाँ यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि लॉसेस दिया है, यानी कि इतनी वेलोसिटी लॉस करता है। ऐसे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यही तो सब आता है आपकी एग्जाम में। बस p100 physics पर जो भी वीडियो में क्वेश्चन में है बेटा, बस उतना देख लो, आपको टॉप कर जाओगे। हाँ बस उतना ही दो, बहुत बात नहीं। हम लोग पॉइंट टू पॉइंट पढ़ते हैं, जो आना है बिल्कुल वही, थोड़ा भी इधर उधर नहीं। चलो मैं करूँ, आ जाओ बेटा। चलो बेटा देखो, जब भी कभी ऐसा क्वेश्चन आए तो मैं आपको पूरा डिटेल सॉल्व करने जा रहा हूँ, लेकिन शॉर्टकट देखते ही आंसर कैसे मारोगे, सुपर ट्रिक कैसे मारोगे। तो नंबर आप देखो बेटा, ये वाला क्वेश्चन दो नंबर तीन नंबर एक साथ सॉल्व होते हैं, दो नंबर तीन नंबर देखना, number of required seat, number of, number of required seats कितना सीट चाहिए रोकने के लिए बुलेट को? एक बुलेट जब बुलेट जा रही है तो एक सीट ना बेटा, यह एक सीट, जब एक सीट को बुलेट पार कर रही है बेटा, एक सीट को बुलेट जब पेनिट्रेट करके बाहर निकल रही है तो अपने वेलोसिटी का एक बटे बीसवां हिस्सा खो दे रही है। तो ऐसे कितने सीट की आवश्यकता पड़ेगी? जब भी कभी ऐसा क्वेश्चन दिया हो बेटा तो यहाँ मान लेना एन, क्या मान लेना वहाँ पर, एन मान लेना, और सीधा आंसर मारना, देखते ही question n square upon two n minus one कर देना, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। ए फैंटास्टिक, जादू ऑफ the p100physics। चलो देखो, एन स्क्वायर बराबर एन बराबर कितना है, बीस है बेटा, ट्वेंटी का स्क्वायर कर दो upon two into twenty minus one कर दो बेटा। ए फैंटास्टिक, देखो ये सब क्या जादू है। Forty minus one thirty nine कितना आ जाएगा बेटा, तीन सौ नब्बे दस दशमलव दस और सौ उनतालीस दशमलव तीन मान लेते हैं, मैक्सिमम तीन हो जाएगा, दशमलव तीन, तो दशमलव दो आठ हो आसपास आएगा, ten point two eight, two eight ही रहने दो, क्या दिक्कत है। चलो हाँ, या तीन कर देते हैं, रहना दो इतना ही, चलो भाई, तो या तीन कर दे, चलो यार, हाँ चलो देखो, तो टेन पॉइंट थ्री, दस सीट, दस दशमलव तीन सीट है बेटा, इतना सीट चाहिए। इसका मतलब जानते हो क्या है? देखना, इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे ही ऐसे यदि दस सीट आपस में एक पास लगा दिया जाए, कितना देख रहे हो ना, टेन पॉइंट थ्री मतलब दस तो पूरा पार कर जाएगा, दस तो पार कर गया। टेन पॉइंट थ्री मतलब कौन सा सीट है यह, ten point, ten point three मतलब इलेवेंथ नंबर है ना बेटा, ये इलेवेंथ सीट या प्लांक में एक ग्यारहवें प्लांक में जा करके वह धंस करके रुक गया। देखो दस को पूरा पेनिट्रेट कर दिया, क्यों, कैसे पता चला कि धंस के रुक गया? इसलिए कि अभी जब मैं प्रूफ करूंगा बेटा ये कहाँ से आया, तो लिखा है साफ साफ कि नंबर ऑफ रिक्वायर्ड सीट, कितनी सीट की जरूरत पड़ेगी। तो नंबर ऑफ रिक्वायर्ड सीट यहाँ पे दो आंसर देने हैं, to stop and maximum penetrated. तो to stop and maximum penetrated, there will be two question from this question, how many such planks can be penetrated, यानी कि ऐसे कितने सीट को या प्लांक्स को एक साथ सटा कर रख दिया जाए कि उनको भेद करके बाहर निकल जाए। ओके, तो देखो बेटा, तो ये है फार्मूला हम लोग का, and this is the magical formula, n square by two n minus one, this is so much ten point three आया ना। तो दस दशमलव तीन क्या शो कर रहा है, दस दशमलव तीन ये शो कर रहा है कि दस सीट को तो पूरा पार करके निकल गया, और दशमलव तीन यानी कि ग्यारहवें में घुसा हुआ है, तो ग्यारहवें सीट में घुस करके रुक गया है। तो कितने को पूरा पेनिट्रेट किया, mind here, how many such planks can be penetrated fully, तो that is the answer. Answer मारना होगा बेटा दस, टेन।
आंसर किसमें मारोगे? दस, टेन। और जब पूछेगा कि how many such blank are required to stop it the bullet, तब कहोगे आंसर मारोगे यहाँ पर आंसर इलेवन। क्यों दस पे रोक पाओगे? नहीं, क्योंकि दस को तो पार करके निकल गया है। किसमें रुका है जाकर के? ग्यारहवें सीट में। तो यह तब आंसर मारोगे इलेवेंथ, तो यहाँ पर मारोगे आंसर इलेवन और यहाँ पर मारोगे दस। दस फुली रूप से पेनिट्रेट हो गए हैं, बुलेट दस को पार करके ग्यारहवें में रुकी हुई है, तो रोकने के लिए ग्यारह की जरूरत पड़ेगी। आप कितने को पूरा पेनिट्रेट किया? दस को। तब यह जब पूछेगा तो मारेंगे आंसर दस और ये पूछेगा तो मारेंगे आंसर ग्यारह। हो गया। चलो अब इसका देखो बेटा, तो याद करो, रेड पेन से घेरो इसको। हाँ रेड पेन से बेटा, तुम्हारी मुट्ठी में Physics है। N square upon two N minus one, N square upon two N minus one. Okay आ जाओ। अब देखो, अब पहला पार्ट हो गया बेटा। चलो अब पहला पार्ट देखो, चलो बेटा अब पहले पार्ट को देखा जाए। देखो बेटा अब पहला पार्ट ऐसे है ना बेटा, देखो यहाँ पर हो क्या रहा है कि loss in the kinetic energy is how much, loss in the kinetic energy, this is very very fantastic. पहले जो देखो बेटा मास पहले कितना था, तो पहले मास था बुलेट का एम था, था ना, मास एम था, वेलोसिटी कितनी थी, यू थी। तो before the, before the striking here, before the collision, kinetic energy कितनी थी बेटा, हाफ एम यू स्क्वायर थी। और, अ, जब बुलेट बाहर आया कोलिजन करने के बाद, तब इसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, U minus U upon twenty हो गई जी ना। क्यों? क्योंकि यह यू बटा बीस लॉस कर दिया वेलोसिटी अपनी, you by twenty loss किया है, तो वेलोसिटी बची कितनी इसके पास, नाइनटीन you upon twenty बची। देखो twenty U minus U, nineteen U by twenty बची। मास में तो कोई चेंजिंग होना नहीं, तो काइनेटिक एनर्जी अब कितनी हुई बेटा, तो काइनेटिक एनर्जी अब कितनी हो गई, तो half M nineteen U upon twenty का होल स्क्वायर, ये हो गई काइनेटिक एनर्जी अब, हो गई बेटा। चलो तो काइनेटिक एनर्जी में चेंज कितने का हुआ, तो काइनेटिक एनर्जी यानी कितनी कम हुई, लॉस कितना हुआ, तो काइनेटिक एनर्जी में लॉस कितना हुआ बेटा। चलो तो half M U square minus अब वह half M nineteen U upon twenty whole square. अब जरा देखना बेटा, half M U square, this is the loss of the energy, delta kineticenergy बराबर, mind here half M U square taken common, half M U square taken बाहर ले लिया बेटा common, half M U square, यहाँ पर भी हाफ एम यू स्क्वायर, यहाँ है बचा वन, यहाँ कितना बचा नाइनटीन अपान नाइनटीन का स्क्वायर कर दो ना, तीन सौ इकसठ, three sixty one, three sixty one upon four hundred होगा बेटा, बराबर कितना हुआ, ध्यान देना, बराबर कितना हुआ चार सौ में से तीन सौ इकसठ माइनस कर दो बेटा, उनतालीस, थर्टी नाइन, तो हुआ half M U square into क्या thirty nine by thirty nine by four hundred, तो थर्टी नाइन बाई फोर हंड्रेड हो गया बेटा। तो ये है चेंज। अब आपसे पूछ रहा है बेटा, यदि आपसे पूछ रहा है कि how much, how much loss of the kineticenergy, तो this is the loss of the kineticenergy इतना हुआ, यानी कि दूसरे शब्दों में हम लोग ऐसे कर सकते हैं बेटा कि दो है चार सौ, तीन सौ उनतालीस, देखो तो three nine M U square upon eight hundred joule, this is the work done. Okay fantastic. यदि एम का मान दिया होता, यदि एम का मान दिया हो और यू दिया हो, दोनों वैल्यू पुट करेंगे, सॉल्व करेंगे, that is the answer. तो देखो अब ये क्वेश्चन का कंसेप्ट क्या बेटा कि what is the work done by the Planck on the bullet, यानी कि बुलेट की एनर्जी प्लांक ने काम किया, काम कैसा किया होगा, फ्रिक्शन का, यानी कि अंदर फ्रिक्शन लगा, जब बुलेट प्लांक के अंदर था ना बेटा, तब यह इसका अपोज कर रहा था, यानी कि फ्रिक्शन फोर्स लगा था, अपोज किया, तो बुलेट ने अपनी एनर्जी लॉस किया। बुलेट ने क्या किया, हाँ बुलेट ने अपनी एनर्जी लॉस किया। तो अब बुलेट ने कितनी एनर्जी लॉस किया, तो पहले पहली एनर्जी हाफ एम स्क्वायर थी तो पता ही है, बाद में एनर्जी कितनी हो गई, तो you velocity loss हुई है, तो u minus U by twenty, यानी कि अब, अब जो वेलोसिटी बची है बेटा वह उन्नीस यू बटा ट्वेंटी बची हुई है, यानी कि अब एनर्जी कितनी बची हुई है, तो हाफ एम सो मच। तो पहले एनर्जी कितनी थी, इतनी, अब कितनी है, इतनी, लॉस कितनी हुई, तो हाफ पहले ज़्यादा थी, तो half M U square minus half M so much, minus कर दिया, सॉल्व कर दिया, इतनी एनर्जी लॉस हुई। ये लॉस एनर्जी, एनर्जी में चेंज क्या शो कर रहा है यहाँ पे, लॉस, तो एनर्जी क्या हो गई है, loss, so much energy lost. और अब ये लॉस क्यों हुई है, तो जितना एनर्जी इसकी लॉस हुई है उतना ही इसने काम किया है। तो कितना काम किया है इसने, लॉस कराने का काम किया है। फ्रिक्शन क्या करता है, फ्रिक्शन लॉस कराने का काम करता है एनर्जी का। तो कितना काम किया है, इतना। तो फ्रिक्शन, तो Planck done work, Planck work किया, क्या करने का, एनर्जी को लॉस कराने का फ्रिक्शन के द्वारा, कितना, so much, this is the.
क्या पढ़ रहे थे? P100 physics. तो चलो बेटा, आ, अभी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, बहुत सारे कंसेप्ट हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हैं। हम लोग पढ़ रहे हैं work Power Energy. क्या पढ़ रहे हैं बेटा? Work power energy. फिर मिलते हैं। अभी आप, आप, आ, ये एपिसोड यहीं पर रोकते हैं बेटा। ये था work Power Energy का एपिसोड नंबर 2 था, लेक्चर नंबर 2 था। फिर मिलता हूँ अभी थर्ड नंबर के एपिसोड में work power energy episode number 3। हाँ, तब तक के लिए क्या करें बेटा, जितने भी, आ, जितने भी, आ, वीडियोज हैं पीछे systematic Newton's law of motion का सारा वन टू ऑल, कोलिजन के सारे, सेंटर ऑफ मास के सारे, इसके बाद में वर्क एनर्जी पावर, सब बहुत ही फास्ट देखते जाइए, देखते जाइए, देखते जाइए, पढ़ते जाइए, नोट्स बनाते जाइए फर्स्ट क्लास का, और सारे क्वेश्चंस को अपने मन से एक बार फिर से सॉल्व करने की कोशिश जरूर करिए, जरूर कोशिश करिए, अब अपने जरूर सॉल्व करिए। क्लियर? तो फिर मिलते हैं, बेस्ट ऑफ लक। तब तक के लिए जम के पढ़िए, जम कर पढ़िए, जम के पढ़िए, तोड़ फोड़ के पढ़िए, एकदम जम के पढ़िए। ओके।